जो तो है लो गॉपता तो आज कि लाशव का पड़ेंगे कैसे क्या काम करती है मतलब कोडिंग के अंदर तो बैसिकली पार्ट करते हैं तो मैं अपने स्किन से करता हूं जास्टा मिनाट कि इसकिन से हो रही होगी सबको जास्टा मिनाटों फोन से जो ही कर लेदा हूं थाकि में को चैट दिखती रहे कि ओके हो यह बढ़िया तो बैसिकली अगर हम देखे तो जो भी कोडिंग होती है मतलब हमारी सी प्या कुछ भी सी प्लस पर कोई भी लैंग्विज है उसके अंदर जब भी हम कोई काम करते हैं तो नंबर में करते हैं जैसे सपोस्कर नंबर की वन है मेरे को एन जैसे कुछ भ सब्सक्राइब जो पीछे स्थील, मतलब हम अपने आप में काम करती तो जी रवण ने करके एक लैंग्वेज होती है यह उसी पर काम करती है ठीक है अब यह जीरोन लैंग्वेज के होती है तो हमारे पास मतलब एक नंबर होता है वह कितना ही बढ़ हो सकता है हर एक उसकी में ऐसे सब्सक्राइब नमबर होता है अब यह क्या रिप्रेजेंट करते हैं कि कि हर एक बिड यह तो की पावर सम्धिंग होता है अब कि भी पावर जीरो दन्सकी पावर यह टू की पावर टू ओके ऐसे हम कितनी भी बिट तक इंक्लूड कर सकते हैं लेकिन जो हमारी नंबर हो बिट हमारी क्योंकि एक तो वह होगी न इमिटेशन की वह इतना बड़ा नंबर इस्टोर तरपाऊ है और बेसिकली वह देखे तो वन इएटी यानि कि 10 की पावर 18 तक की लिमिट होती है कि वह इतना बड़ा नंबर वी के इस टोर ठीक है अब बेसिकली इस नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें जो बिट लगती है वह 64 होती है अब 64 बोले तो जैसे सपोस्ट करो एक नंबर है 8 नो 8 नहीं और कुछ लेते हैं सपोस्कर वह 5 ले लिया लेकि निदर देखो सेम पावर दो बार आ रही है तो यह फंडा नहीं हो सकता मतलब हर एक बिट मेरी यादो जीरो होगी वन होगी ऐसे मैं कैसे स्टोर करूँगा अब सपोस्ट करो मेरे को सिक्स्टोर करना है ऐसे ऐसे तो मैं वन वन ही कर दूँगा तो फाइदा नहीं प्लस फॉर अब मैं वन प्लस फॉर को अगर बिट की फोम में लिखो तो यह क्या होगा वन कितना होता है टू की पावर जीरो और फॉर कितना होता है टू की पावर टू तो मैं अगर तुम देखो तो मैं फाइफ को यह रिप्रेजेंट कर सकता हूं और अगर इसकी बाइन लेकिन हर एक बिट मैं बोल रहा हूं इसकी क्या वैल्ली हो सकती है इसकी वैल्ली यह तो जीरो हो सकती है जीरो और वन का मतलब क्या है अगर मेरी करेंटली बिट मेरी आइएध बिट मेरी आइएध बिट अगर जो वन है तो इसका मतलब है जो टू की पावर आई होगा ना टू की पावर आई होगा यह मेरा इस नंबर के अंदर आएगा यह मेरा फाइफ के अंदर यहां लिखते हैं अपने 2 की पावर 0 यह कितना होता है 1 अब 1 मेरा 5 की रिप्रेजेंटेशन में आ रहा है बिलकुल आ रहा है तो यह मतलब यूज होगा तो इधर लिख दिया मैंने 1 अब 2 की पावर 1 कितना होता है 2 अब 2 मेरा 5 की रिप्रेजेंटेशन में आ रहा है नहीं आ दूँगा 1, तो तुम देखो, मैं 5 को 101 भी represent कर सकता हूँ, 5 को 101 भी represent कर सकता हूँ in binary form, ठीक है, 5 है मेरा decimal form में, 5 है मेरा decimal form में, और ये 101 है मेरा binary form में, I think ये तो सबको आता भी होगा, just मैंने एक overview दिया था, ताकि किसी को अगर बिल्कूल या idea ना हो, जैसे binary का, तो उससे hint बागी तो बड़ा simple से चीज है, तो समझाई ये वाली बात मतलब, किसी भी नंबर को अगर मैं बोलू तो binary form में कर दो, represent आग, है ना बोल गयर कुछ, बटना मोर अग्जामपल देके समझाओ, मतलब, ये basic थैसले मैंने एक simple सा example लिया है, ओके, ओके, ठीक है, चलो मैं एक example लेता हूँ, अब suppose करो, तुमें represent करना है 13 को, 13 की binary form बताओ मेरे को, इसमें दो चीज़ बताओ, maximum bit कितनी होगी, मतलब maximum bit set, maximum set bit, MSB डोल दे है, और इसकी binary representation, बताओ क्या होगी, chat में लिखो, 1101, ओके, 1101, ठीक है, तो भी ये छोड़ते हैं, अपने इसको मतलब पहले क्या करते हैं, 2 की form में तोड़ते हैं, अब 2 की form में 13 को तोड़ूँगा, 2 की बड़ी से बड़ी पावर 13 के अंदर क्या सकती है, 8, 8 में लिख दिया, मतलब ये basic तरीक होता है तोड़ने का, 13 के अ 5 या 5 से छोटी है, 4, 4 ले लिया, अब 4 ले लिया, अब 5 था, मैंने 4 और निकाल दे, अब कितना बचा, 1, अब 2 के अंदर, 1 के अंदर से 2 की सबसे बड़ी से बड़ी पावर निकाल दो, क्या होगी, 1, तो मैं 13 को 8 प्लस 4 प्लस 1 में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, अब ठ यह 8 कितना है, 2 की पावर 3, यह कितना है, 2 की पावर 2, यह कितना है, 2 की पावर 0, अब मेरी मैक्सिम बच कितनी है, 3, यानि कि 0, 1, 2, 3, कहने कि 4 भी ताएंगी, और मैं 13 को रिप्रेजेंट कर दूँगा, अब 2 की पावर 0 आ रही है, आरी है तो 1 लिखदो, 2 की पावर 1 आ लोगा, प्रोटा लिख दिया तुम लोगोंने, मतलब 1, 1, 0, 1 का मतलब है, 2 की पावर 0, 2 की पावर 1 और 2 की पावर 3, तो वो थोड़ी बना, 2 की पावर तुम जो कह रहे हो, तुम यह कह रहे हो, जो भी यह लग्सो रतुल ने comment किया, तो यह हुआ 2 की पावर 0, 2 की पावर one and two-kǐ-power two है निए two-kǐ-power three अब ये कीतना हुआ eight ये कितना हुआ टू ये कितना हुआ one eight plus two ten 11 ॉद्वावन इस तो 11 की रिप्रेजेंटेशन हुए ने ये तो थाटिन की तो यह होगी ना तो यानि की two-kit-power0 आ रही है two-kit-power three-hour eight प्लस-four-plus-one अरे वो पीछे जान नंबर में करती है मैं बिसिकली वो नी बोल रहा हूं तो मतलब पूरे ही हाटकोड हो पहुच गे अभी सिंपल के लिए पूछ रहा हूं इतना आता है बेसिक पूछ रहा हूं इसके अलावा अपने सीखते हैं लेफ्ट शिफ्ट अभी लेफ्ट शिफ्ट क्यों होता है सबोस्कर नंबर है तुमारे पास यह ले लेते हैं स्थिफ्ट शिफ्ट करन है सरफ एक बिट स्थिफ्ट करना है यानि कि हो जाएगा मेरा यह बिट इधर आगी यह बिट चीए कि बिट सैटती है सब जीडू हो जाती है मतलब 1101 को 01 00 करना है मेरे हो अभी सको कैसे करूंगा यह operation या तो मेरे पास है कि या तो मैं डिवाइड कर दू से क्योंकि जब टू से डिवाइड करूंगा तो हर एक बिट अपनी हाफ रह जाएगी सबोज करो यह 8 को रिप्रेजेंट करती यह वाली बिट अगली 4 को अगली 2 को अगली 1 को अब जब मैं 8 को एक बार जना मेरे को एंड को मैं यह वारा दो लगाऊ और फिक कि अब यह क्यों यूज होता है बहुत बटा नंबर हो मेरे पास टीक है 1010 करके कुछ फर्म में नंबर है मेरा अभी इसको मेरे को पंदरा बार जो यह सिफ्ट करना है ठीक है इसको मेरे को 15 बार सिट करना है यानि कि सपोस करो कोई बे मेरी बिट यह 2 की पावर 40 है मैंने तुम्हें बताया था कि 2 की पावर 64 होती है तू की पावर 63 एक मैक्सिम बिट होती है जीरो से 64 मदब 64 बिट मानते है कि इतनी बिट सैट हो सकते है किसी भी नमबर के अंदर लोग लोग में भी अगर हम इस्टोर करें तो ठीक है अब तुम सपोस करो कोई मेरी बिट बि लगाना है अगर मैं इसे कितनी बाद करना पड़ेगा 15 टाइम ठीक है 15 बाद करना पड़ेगा लेकिन अगर मैं यह वालो उप्रेशन यूज करूं न और इसको यहां पंदरा लूप चलाना पड़ेगा डिवाइड बाई टू डिवाइड बाई तू पंदरा बार नंबर स यह लिख दूना एंड टाइट शिफ्ट पंदरा तो यह मेरा इस वाली बिट को कहां 15 पर करूंगा तो कहां 25 पे लागे छोड़ेगा यह मेरी 25 पे आजाएगी वाली बिट मेरी ठीक है तो इसलिए यह लेफ्ट शिफ्ट पेसिकली यूज होता है ठीक है इसलिए जब तु लोग तुम अगर देखते हो यह वो ऐसे भी करते हैं L प्लस आर यह वाला यह भी लिखते है कई लोग तो दोनो सेम कर दो यह مतलब तो कर bate car दो एक बार जो समझा रहत R आगया होगा अब सेम काम राइटो क्यों काम आता है लेट्ट शिफ्ट 40 से 25 जाता था, यह मतलब सबोस करो कोई नंबर है, यही ले लेते हैं, अब यह मेरी बिट है, सबोस करो कोई आयेत बिट है, ठीक है, इसके बाद भी कोई नंबर है, सबोस करो, कुछ भी पढ़ा है, अब मैं इसे कहा रहा हूँ, इसको शिफ्ट कर दो, राइट में एक बार, तो कि यह नंबर मेरा इधर आ जाएगा, यह नंबर इधर, यह बिट इधर, यह बिट इधर, तो यह बेसिकली नंबर कैसे दिखाए देगा, 1101, और जो यह पहरे नंबर पढ़ोगा, यह इधर आ जाएगा, और जो आखरी बिट पे हो इसका मतलब क्या है बिट कैसे रिप्रेजेंट होती है वन टू फोर एट ठीक है ऐसे रिप्रेजेंट अब मैं एक बिट आगे सरका हूँगा चार से आठ पे गया आठ से सोला पर गया ऐसे जा रहा हूं तो बेसिकली मैं क्या बोल सकता हूं मैं एक नंबर को दो कैसे करते हैं एन राइट शिफ्ट एक्स यानि कि एक्स पार राइट शिफ्ट करतेगा यह मेरी नंबर ओव बिट्स हो बड़ा सिंपल है लुँँँँँद राइट शिफ्ट एक से लिट को ना मां कमबाया फोल लेता हूं साथ की साथ राउट की रोवट ना कि यह सब्लाइम की सब्सक्राइब करने पड़ेगी एक सब्सक्राइब करने पड़ेगी एक सब्सक्राइब एक से लिड़ेगी एक से लिए लग एक से लिएर दो कि एक से लिए वगालाइब एक सब्सक्राइब कि इंपल इक स्क्राइब लिएबेगी एक कर देखो देखो मैंने क्या लिया है यह दिखाई देरी होगी ने कोड़ मैंने पेस्ट किया सब्लाइम से देखो नंबर मैंने लिया आठ उसको मैंने कर दिया एक बार क्या हो गया नंबर चार नहीं दो पर करूँगा है क्या इफ वी डू दो नहीं एक बार करना होता है और ये ये लाट नहीं का मतलब होता है left shift में कौन से sign आप अपने use करते हैं यह वाला इस sign का मतलब होता है हर एक bit को उस तरफ सरका दो हर एक bit को जो bit यहां है न उसको यहां अब यहां 8 होती है यहां 4 होती है अब 8 bit से मैं 4 पे जा रहा हूँ इसका मतलब क्या हूँ है मैं divide कर रहा हूँ चार से 8 पे लोगं कर रहा हूं इदर की तरफ इदर की तरफ ऐससे चार सी 8 प जा रहा हूँ इनट 2 multiply by 2 कर रहूं सिंपल सी अब यह देखो इदर की तरफ लुव कर रहा हूं यानिकर रहा हूँ यानिकर मैं divide by two कर रहा अब देखो मैं ने आट दिया था number एक बार प्रक्राइब कराए तो चार आग्या अभी इसे ही मैं यह वाला तो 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 यह वाला तो तो यह वाला तो इदर रो राइट एक सेकंड और यह याद रखता कोई है नहीं तर लेता हूं लेफ़ कि अध्याद रहा है तुम लोग कि यह वाला साइन होता है लेफ़ शुफ्ट का लफ़ की तरफ सिफ्ट कर दो और सब्सक्राइब लेफ़ का मतलब यह होता है लेफ्ट उता है यह वाला और राइट होता है अरे हां मतलब direction की दिक्का दोगी थोड़ी क्यूंकि left होता है तो left का मतलब left की तरफ shift करो ठीक है यह ज़ी करेंगे जब यह वाला यूस करेंगे तो इसमें किया होगा इसमें मारा left की तरफ move होगा, left इदर move होगा, अब ये bit 4 है, ये bit 8 है, इदर की तरफ move होगा, यानि कि multiply कर रहे है, multiply by 2 हो जाएगा, अब ये वाला कर रहे है, यानि कि इदर की तरफ move कर रहे हैं, आठ से 4 की तरफ, 8 से 4 पे move करेंगे, इसका मतलब है divide by 2 होगा, ठीक है? पाखी यूज तो वही है इस वाले का वही है तुम यह कौन सा है इधर वाला इंका से और है यह याद कर लो कि जब कोडिंग करोगी यह वाली लगा रहा हूं तो तो number of bits में डिवाइड करेंगे, मतलब मेरा number छोटा होगा, bit decrease होगी, bit की value, और जब मैं उल्टी तरफ वाला arrow लगा हूँगा, तो bit मेरी increase होगी, मैं तो हमें से ऐसे याद रखता हूँ, मतलब ही ने, left, right मैं याद ने करता हूँ, इस तरफ है, यानि कि bit increase होगी, multiply by 2 होगया, देखो, यह अभी भी RL मैंने अलग बताया था, लेकिन मैंने जब use किया, तो वो use किया, ठीक है, numbering में, left to right में confused होगे, लेकिन, क्योंकि ये वाला याद करो हमेशा, right shift कर रहा हूँ, तो multiply होगी, क्योंकि मैं bit की value increase कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, ने, sorry, ये वाला, left कर रहा अरे, ये मतलब, अगर मैं ऐसे नहीं लिखता ना, इस वाले को, तो मेरे को ऐसे लिखना पड़ता, num is equal to, num, ये num है, right shift, one, यानि कि num में ये वाला change कर दो, basically, जैसे कुछ भी करते हैं, जैसे दो integer है, a और b, ठीक है, b मेरा है 10, अब a में में मेरे को store करना है, b का right shift, ठीक है b का right shift, तो ये मैं क्या करूँगा, a is equal to, ये b है, अरे, मैं ये बूल रहा हूँ ना, कि time complexity का difference हाता है, कि मैं left shift program operator यूज कर रहा हूँ, rather than by two, हाँ, हाँ, बिल्कूर, बिल्कूर होता है, जैसे तुम एक function अगर तुमने पहता है, तो वो होता है, built-in pop count, अगर तुम नोर्म में, मतलब, of one नी होता है, exactly, लेकिन ये बहुत कम complexity होता है, of 63 तो होता है, बहुत कम होता है, time में बिल्कूर फरक होता है, लेकिन basically अगर मैं तुमने बता हूँ, ये वालो operation, ये मतलब, जो मैंने बोला है, मैंने example दियागी, तो मैं 15 बार करना पड़ेगा, कहां गया, ये ये कभी use होता है, मतलब इसका basic सी प्रोपाइटी है, कि ये लेफ्ट से एक या दुवारी करना होता है, तो ये 15 बंदरा बाल कभी करना होता है, ये कोई easy easy problem होगी, ये करेंगे, तो करना पड़ेगा, मतलब, बड़ी problem है, तो एक बार single बार करना होता है, या दो तीन बार back हलका फुलका परख पड़ता है, ये निया कि तुम्हारा मतलब code accept हो जाएगा TLE से, ऐसा कुछ नहीं होता हलका फुलका परख पड़ता है, मतलब, minute सा बड़ा, फिर भी एक important feature पता होना चाहिए bit manipulation का, ठीक है, ठीक है, अब अगले चीज पढ़ते है, ये तो बड़ी बेज right shift on three ones, अच्छा, करके देख लेते हैं, वाई, कोई नहीं, तुम बोल रहे हो, right shift, अगर तीन पे, तीन की binary form क्योंगी, एक प्लस दो, ठीक है, तुम क्या रहा हो, मैं लिख क्यों रहा हूँ, मैं इसलिए लिए रहा हूँ, किसी को अगर ना पता हो, तो one को आँगा, अब right shift कर रहा हूँ, right shift मतलब ये वाला कर रहा हूँ, अब ये वाला करूँगा, ये bit इधर आगी मेरी, one, बसी और सारी 0 आगया, ये सारी 0 आगी, तो 0, one, यानि कि ये कितना रहा जाएगा, one, वही मैं कहा हूँ, right shift का मतलब क्यों होता है, divided by two कर दो, three divided by two कितना होता है, one, one, आगया, one, इसकी भी binary representation कितनी होता है, two की पावर 0 सेट है, जैज़ा तुमी ने अभी बताया है, two की पावर 0 सेट है, यानि कि one, two की पावर 0 की value है, one, तो one आगया, आगया समझ, जैमीन पटेल, आगया वही समझ, three का करेंगे तो one आ जाएगा, हाँ, हाँ, बिल्कूल, बिल्कूल, तो मने बाद में लिखने दिया, ठीक है, ठीक है, और कोई डाउट किसी को, और किसी नमबर में पूछना हो, या मतलब अगले concept मोगउन करें, कि लिए है, ठीक है, अगले पर चलते हैं, गैट इस बीट, यह बड़ा इंपोर्टेंट एक फीचर है, अब सपोस करो, मैंने एक नमबर रिप्रेजेंट कर दिया, सपोस करो, कुछ भी एक नमबर है, जैसे क्या नमबर, फोटी ने लेते हैं, फोनिंग बाइने प्रेजेनटेशन क्या होगी, ठीक है, यह इसकी फोटीं की भाइने रिप्रेजेंटेशन होगी, अब यह बिट नमबर, यह बिट नंबर, यह बिट नमबर फली नमबर घु, और बाद वाली सार जीटो धेयो है, फ्रूअब ठो, सिक्ट्डी ठीक है, जितने भी बिटो, तुम्हें बोलू, कोई तुम्हें काम गीवन है, कोई भी फंक्शन, क्यों आई मेरे को ये बताओ, इस वाले नंबर में, कोई भी नंबर दे दिया, वो bit set है या नहीं है, अब bit set का मतलब क्यों होता है, set bit का मतलब होता है, जो current bit है, two की power i, set bit i का मतलब है, two की power i है, two की power i है, वो one हो, यानि कि वो bit मेरे इस नंबर में include हो, यानि कि contribute कर गी हो, जैसे three, two, one, और unset bit होती है मेरी, जिसमें two की power i मेरा zero के एक वन हो, two की power i मेरा zero के एक वन हो, यानि कि इस bit का कोई भी use मेरे इसमें आओ, जैसे two की power zero, two क तुम्हें मैं बता दूब यह बताओ 14 के अंदर यह 2 की पावर 2 मलब 2nd bit contribute कर गया है यह 7 अंसेट है इसमें सेट पूछते है यह bit ऐदर सेट होगी अंसेट होगी मैंने बता देशाट मतलब 1 इसका मतलब 0 अब 2 की पावर 2 देखें गया तो क्या एक अंसर सैट है ना अगया वर वन 2 की पावर मतलब पूछली byte number 1 बताओ मतलब 0 बता आज नहीज नहीर नहीं मुढ़ा एक सेट है तो हम एसे निकाल ना पड़ेगा अब हम कैसे निकालेंगे कि वह वाली bit यह नहीं बताओ कोई कैश्रे करेंगा को चलो एक सेक्ड यह वाला हम करते हैं इससे पहले बिल्कूल इससे पहले इससे पहले हम लिएक फिर्वाइज और लेपले हैं बिल्कूल यह सबस्केन लिखा है गहीं करें में निकालने के लिए अगर मैं इसको दो बार लेसीफट कर दूं तो आर शिफ्ट करना पड़ेगा ठीक है अब मतलब लेफ्ट आर का कुछ नहीं होता है यह पतो होना चीए अरो कुन से यूज़ता है बस क्योंकि कोडिंग में एरो यूज़ता है वह एलार नहीं पड़ेगा तुम्हार अरो देखेगा ठीक है तो अब में इस तरह मुग करन यह वाली होगी जो मेरे को चेक करनी है यह bit 1 होगी ठीक है और अब मैं चेक कर लू अगर यह वाली बिट और end 1 ठीक है इन दोनों का end बताना है मेरे को, अब end क्या होगा, अब इन दोनों का वीचे मैं end लिख हूँगा न, तो ये क्या करेगा, पहले 5 को binary form में लिखेगा, फिर 7 को binary form में लिखेगा, और इन दोनों का end करतेगा, अब end क्या होता है basically, जो bit, दोनों के अंदर set है, वो end के, मतलब end number, ये final number है मेरा, final number, answer number, end, दोनों का end होगे जो number आएगा, कोई bit मेरी 5 के अंदर भी set है, 7 के अंदर भी set है, तो वो जो मेरा answer आएगा न, उसके अंदर भी set होगी, तो bit इसके अंदर set है, इसके अंदर नहीं है, तो वो नहीं होगी, मतलब end की basic तुम्हें पड़ी भी होगी, फिर मैं अबर त्लिये कर रहा हूँ, अगर bit 1 and 1 है, 0 and 0, 4 case हो सकते हैं, 1, 0, 1, 1, 0, 1, ये set है, ये unset है, ये भी set है, ये unset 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 है, ये 4 case हो सकते हैं, 1 bit 0, 1, 0, 1, अब इसके उंदर फ़हली ये वाली हीट होगी, एंड के इंदर, जो सैट हो Ces cache में ये होगा तो भी क्योंकि एक येशिपवोगी जीरो घया दोनों जीरो है जीरो हो गया ये वाली पर लो 3 और 4 का अब 3 की पाइनरी रिप्रेजेटेशन क्या होती है 0 1 1 0 क्यों लिखा है बढ़ाता हूं 4 क्या होती है 1 0 0 4 कितनी होती है ठीक है अब इन दोनों का end लूँगा यह मैंने 0 इसलिए लिखागा कि 4 की लेफ्ट शिफ्ट कर दूगा तो यह वाली बिट मेरी आखरी में पढ़ी होगी यह वाली बिट आखरी में पढ़ी होगी अब मैं इसको end कर दूँगा अगर 1 के साथ है और अगर यह मेरा 0 है तो यह मेरा 0 आएगा तो मैं कहा सकता हूं यह बारे bit unsat है ठीक है यह मेरा एक तरीका है चेक करने का वरना इसके अलावा एक और तरीका है अब मैं इसको left की जहाँ right shift से भी check कर सकता हूं right से कैसे करूँगा यह 1 1 0 है ना इस चेक करनी है कर दो अगर मैं से दो बार सिफ्ट कर दू राइट तो उसका मतलब क्या होगा यह इंदा अगर यह तो यह दोनों क्या होगे तो यह ऐसे हो गया represent, अब मैं इन दोनों का end लूँ, तो बागे सब तो मिले को पता है, इधर भी सब कुछ 0 है, इधर भी सब कुछ 0 है, तो यह सब तो 0 या ना है, क्योंकि मैं end ले रहा हूँ, लेकिन यह वाली bit अब set आएगी, यह completely depend करेगा उपर वाले पर, क्योंकि यह व और यह तुसार वाला, मैंने दोनों बताती है, ठीक है, कोई सा भी यूज़ कर लो, हाँ, बस इस वाले तरीके में एक बात ध्यान रखना, हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं, one left shift x, ठीक है, अब बताओ यह वाले तरीका ठीक है, one left shift x अगर मा करूँआ end, मतलब जो इस ने लिखाई ये, अमन ने, क्यों तरीका ठीक है, बोलो तो बही हाँ, तो इसका मतलब, हम बेसिकली यह वाला लिखते हैं, कई बार इसमें हमारी error आ जाती है, वो क्यों आती है, हमें इदर one left लिखना चाहिए, ठीक है, बेसिकली, यानिकि लोग-लोग में shift खरो, क्योंकि एक-दो बार मेरी खुद की wrong answer इसमें आ चुकि है, इसके कारणी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अपने आपी, I don't know why, ठीक है, बेसिकली अब यह हो गया, hand बता दिया, get बता दिया, अब और और देख लेते हैं, और भी basically simple होता है, और क्या करते हैं, जब दो नमबर का और कर रहे हैं, और दोनों बिट set है, दोनों unset है, एक set है, एक unset है, तो इसमें कोई भी एक bit अगर set होगी ना और में, तो वो answer के मेरी bit set आएगी, एक आगया, 0 आगया, इधर एक आया, इधर एक आया, एक क्यों आया, दोनों bit set है, दोनों 0 है, तो इसमें set आजाएगा, get again, ठीक है, ठीक आभी बढ़ाता हूँ, और और पढ़ लेते हैं, फिर बताता हूँ, get, इसके अंदर बना गया है, कोई भी अगर एक bit set है, न मेरी, कोई भी एक bit set है, तो मेरी यह वाली bit answer के अंदर set आएगे, अब example के लिए देखते हैं, 5 और 5 और 7 वाली देख लेते हैं, 5 की representation कितनी थी, 101, 7 की कितनी थी, 111, sorry, इधर लिखते हैं, इसके अंदर अब कितना चार कैसे represent करते हैं, 0, 1, 0, 0, ठीक है, अब इन दोनों का और लूँगा, तो आठ वाली bit set होगी, 4 वाली set होगी, 0, 0, बाकि दोनों set होगी, यह कितना आया मेरा, दोनों को और लिए मैंने 12 आ गया, दोनों को और लिए मैंने 12 ठीक है, अभी एक बर जोर और पढ़ लेते है ठीक है, and पढ़ लिया, और पढ़ लिया, अब जोर और पढ़ लिया, अब जोर और पढ़ते हैं, अब जोर operation क्या होता है, जोर बोल रहा है, अब एक जोर operation क्या होता है, इसके अंदर भी 4 case होगी, दोनों bit set है, दोनों bit unset है, एक bit set है, एक set है, दूसरी unset है, मतलब जोर अंदर bit अगर set है, bit अगर एक चाहिए मेरे रहो तो इसका मतलब है जब दो नम्बर का जोर कर रहा हो ना तो एक तो bit set हो, एक bit set हो, एक bit unset हो, ओके, अगर दोनो bit मेरे सेम है न, आइधर 0 0 है, और आइधर 1 1 है, तो यह answer मेरे को 0 दे देगा, ठीक है, दो set bit के लिए, दो set या दो unset bit के लिए, यानि कि दो सेम bit के लिए, यह हमेज़ा 0 थ्रो करेगा, 0 आ गया, यह जोर की property होती है, एक set, एक unset, वना गया, एक set, एक unset, वना गया, ठीक है, अब end और जोर में किसी को doubt होतो बताओ, वरना मैं get वाला explain कर रहा हूं दो बाला, नहीं है, ठीक है बाई, अब get वाला करते है, get का मतलब क्या है, तुम्हें एक number गीवन है, ठीक है, हमें इसकी binary representation लिए, मैं खाली bits represent करता हूं, यह इसकी binary representation है, suppose करो, अब तुम्हें given है, यह वाली कोई iat bit है, यह बताओ, कि यह वाली bit set and set है, पहली बात set and set का मतलब है, यह bit one है या 0 है, अब यह कुछ भी हो सकते हैं, आप यह पता नहीं, हमने गैसे 148 करके लिखा था, हमने उपर, तो उसमें 2 की power i b include हो रही है, तुम्हें यह बात तो समझागी, कि 2 की power i include होने का मतलब क्या है, हाँ, ठीक है, अब जीरो का मतलब है कि 2 की power i scanner contribute नहीं कर, यानि कि यह scanner include नहीं है, अब मेरे को बतानी है यह वाली bit set and set, तो इसमें 2 तरीके होते हैं, या तो मैं क्या गरूँ, इस वाली bit को आखरी में ले जाऊं सबसे, और उसका end गर्दू बन के साथ, यह क्यों कर रहा suppose करो एक number है, यह कुछ number of bits है, और यह मेरी एक single bit है, suppose करो, और basically क्या बोलना चाता हूँ, suppose करो यह वाली bit check करनी है, यह वाली bit कुछ भी हो, मेरे को कोई मतलब नहीं है, कि यह क्या है, one है, zero है, मेरे को यह वाली bit check करनी है, अब यह वाली bit check करनी है, अब यह वाली bit check करने के तो दोनों का end कितना आएगा 1 अगर यह bit 0 होगी तो दोनों का end कितना आएगा 0 क्योंकि ये वाला तो हमेसा 1 है तो ये वाला कभी दिक्कत दे गाई गी और अगर ये 0 होगा तो मेरा 0 shirt आजाएगा अगर दोनों सेट है इसका मतलब है मेरा 1 आ रहा है आ रहा है मतलब दोनों सैट है तो I can say वाइ मेरी ये वाली बिट है ये सैट है इस के अंदर है अगर ये जीरो आ है तो मैंतली धो मेरी जीरो आ रहा हुँए इसका उपर वाली ये तो इस नंबर में यह वाले बिट अंशैट है ठीक है आया समझ यह वाले बिट चेक करनी है अब अगर इसे यहा ले जाओं अगर मैं इस वाले बिट को यह ले जाँ तो यह वन मेरा यहा यहा आ गया सबकुछ जीरो पर यह वह जाएगा आगे पीछे अब इन दोरों का एंड ले लूँ तो मेरा completely इन दो बीटों पे depend करेगा ये वाली बिट तो हमेशा वन है अब अगर मेरा ये वन आ रहा है इसका मतलब ये तो वन थी तो ये उपर वाली भी वन है उपर वाली वन है ये वन आ गया तो आइकन से कि हमाँ ये वाली बिट सेट है अगर उपर वाली जीरो है तो वन एंड ज ये विट सेट नहीं है ठीक है कि क्या बोल रहा है अब सपोस्ट करो गैट आई है बढ़िया बढ़िया चलो अब ठीक आप सपोस्ट करो तुम्हें एक दूसर नहीं रखा ये वाला उपरेशन बड़े इंपोरेंट है ये दो तीन ना ये गैट आयाट से लिए इसका मतलब क्या होता है तुम्हें कोई बिट गीवन है उसकी कोई बिट गीवन है अब ये व अब इसके अंधर दो कंडिशन मनेंगी में इसका मनेगी आईज़र मैरी पहलें वेरे उसे बमेंक है तो ये दो केस बनेगी मेरे को पता है प्रिविएस बिट या तो 0 होगी या 1 होगी इसके अंदर दो केस मंडे मेरे बैसिक लिए 0 से 1 जाओ या 1 से 0 जाओ ठीक है अब अगर तुम देखो तो ये 0 और 1 पता लगाना क्या है ये बेसिक सिंपल है उपर ही पता या भी ये बाली bit पहले तुम करलोगे पहला मेहसट क्या करोंकि इसमें get I youth bit ने जो जो ने जो पिए करेगा मानली ए 1 है अब तूने आखका दीए ग्पर हो summon है अगर यह जीरो है तो तो हो जाएगी जीरो लेकिन अगर यह वन है तो वन एंड मन का जोर करेगा तो जीरो आ गया न सेम भी तो नो तो यह गल दे वाली अप्लोज चूज़ करना है वह सोच आप बिल्कुल और कर लेंगे बिल्कुल ठेक अब ग्याट निकालॉं इट मैरे दो कंडिशन हुगे सैगेट टएप को हो सकता है क्या क्या सपोस्किर वं करना है वं करना है तो क्या नीड यह करना है तो मिनको अरत किण most और बेसिकली और जे वाली बिट diversity क्या करना बढ़ा से गीजका सरक Biz उसे इतनी दो बार right shift की अब one मेरा इधर आ गया ठीक है तो basically मैंने number क्या बना पाच bit उपर वाले की एक वाला bit इधर set है सबको zero होगा अब उपर वाली bit one हो zero हो जब मैं और लूँगा तो यह bit हमेशा वनाईगी उपर कुछ भी हो क्योंकि ऊपर one and one होगा तो भी वनाईगी one and zero होगा तो भी वनाईगी क्योंकि एक bit मेरी set है और दो नम्रा का जब मैं और करता हूँ एक bit set होनी जरूरी है अपने आप इसका वना जाएगा तो तुम देखो मैंने यह वाली bit set कर दी यह one हो zero मेरे को फरक नहीं पड़ता यह सा बढ़ा है यह वाला कि यह नो लिख दो जल्दी एक्टिव रहा खुड़े अभी तो बेसिक भी पढ़ रहे हो बढ़िया बढ़िया आगी set कर दी मैंने यह bit set कर दी ठीक है अब अगला operation बढ़ो इसके बाद कि यह आ गया तो update वाला तो एक मिनट का आना खाली update वाला तो इनी का मतलब एक हाया मतलब इनी का version टाइप मालो एक ठीक अब clear कर दो आईएध bit अब clear में भी दो operation मेरे होंगे मतलब दो टाइप हो सकते है clear का मतलब होता है अंसेट बता दना code में अच्छा ठीक है ठीक है एक सेगें दुको एक सेलो एक बार ये clear और अप्रेट वाला पढ़ा दो फिर इखठा हो दिखा दूना code में ना ये and जो भी किया है दो मिनट का काम है सारे code इखठे दिखा दूना ठीक है 20 करतो वन है दो जीरो करतो दो हूंगे इसमें भी पहला step क्या होगा पहला step क्यों होगा get a ये pin मदा अइसे कैसे करतो गूई कूछ भी operation get करो second operation होगा बैसिक य बहुँ यह कुछ नंबर कीवन है ऐक कूछ भी नंबर में वाली यह वाला इसमें अगर कोई बनाता है एक मिट देता हूं यह थोड़ा ठीक है कि सोचो इतने चलो मैं बला रहा हूं कोई ली देखो यह मेरा नंबर गीवन है यह कुछ भी बीट्स है इसमें आयत बीट मैंने दे दी यह वाली अब मैं गया रहा हूं इस वाली बीट को किलियर कर दो यानि कि इस बीट की वैलिव जीरो सेट कर दो यह वन हो जीरो सपोस्कुर एक नंबर हा यह वन जीरो दो गज्यो वन डी इस वाली बीट को जीरो कर दो यहारी डेना है वाली बीट चैंज हो चाएं और यह वाली बीट अग्र अगर अपरे से लिग और आ पर पर दो एक तो बड़़ा एंड से करोगे बिल्कुल बिल्कुल इए अमन वाला बिल्कुल यही में साथ एंड से में पर होता है उसमें कुछ बिट उल्टी सेट करनी होते है, वो कुछ तिल्डे साइन लिखके करना होता है, वो साइन का मतलब मेरे को definition नहीं पता है, इसलिए मैं कभी यूज नहीं करता हूँ से, खाली फैंजुक में यूज करता हूँ बढ़ या पढ़ जा, देख अब get i.e.t में 2 case हो सकते हैं, या तो मेरा bit 0 है, या मेरा bit 1 है, अब 0 है तो 0 से 0 पे जाओ, 1 से 0 पे जाओ, अगर मेरा 0 है, और इससे मेरे को 0 पे जाना है, तो मैं सेम वोई काम करना है, जो मैंने इधर किया था, इधर है, ये वाली bit मेरी set है, य ये वाली bit set है, अब मैं उपर जानता हूँ, उपर वाली bit भी मेरी set है, उपर वाली bit भी मेरी set है, तो मैं क्या गरूँगा, ये वाला number मैंने लिया, मालो ये वाली bit, ये वाली bit मेरी set है, क्योंकि मैं check कर चुका हूँ उसे, तो मैं एक number बनाऊंगा, जिसकी ये वाली bit set हो तो वन आ जाएगी ठीक है सेम है वादल ऊपर वन होगी मैं बता रहा हूं कभी तुम काओ कैसे आ गया यह उपर जो होगी ना जो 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 के साथ जीरो करूँगा जीरो आगी जीरो के साथ वन गा करूँगा वन आगी कोई मेरे को फरक नहीं पड़ेगा लेकिन और वन और जोर करूँगा ना मैं तो एक कितना आगे जीरो आगया वन और वन जोर गरूँगा तो ठीक है तो तुम देखो सारे बिट ऐसा का ऐसा पड़ी है मेरी और यह वाली बिट मेरी जीरो होगी ठीक है तो देखो यह वाला मैंने उप्डेशन परफॉर्म कर दिया के लिए यह तो डाउट हो तो बताओ वरना आगे करते हैं अपने फॉर्थ वाले उप्रेशन पर फॉर्थ वाला अप्डेट आई अप्डेट यह अप्डेट यह मतलब बता चुका हूं फिर भी यह वाला एक जिए पर तिन चारवारी सब्सक्राइब देखा इसलिए मैंने सोच यह वाल इसमें करो इसमें फिसमें करनी है तो तो तुम यह वाला परफॉर्ण करो तो कुछ इसमें पढ़ाने वाला है लगता है बड़ी सिंपल से चीज़ है तो अभी क्या कोड़ पर चले फिर एक बार कोड़ करके देख लेते हैं इसारों के कि अगर किसी को डाउट नहों तो कि ठीक है कि सब्लाइम होगी से यह सबको ठीक है तो यह तो बड़ा सिंपल से जैसे यह लिया मैंने कौन जा उप्रेंटर साइए ड्राइट समय जा रहा है आर कंट्रॉल भी किया इसको करता हूं लेफ्ट सुट करता हूं लाफ्ट का मदलम है मुल्टिप्लाइए वर कर रहा हूं एक बर कर रहा हूं तो अभी देखो कितना हो गया सिक्स्टीन हाना चाहिए अब देखो मैं इसे सब्सक्रों एक बार निम नमब्र लिया एक आब इसे मैं चार बर कर देता हूं कितना आना चीह आंसर कितना आना चीह पहले एक है एक से गया चार बर करना हूं ना एक से गया दो पर दो से गया चार पर चार से गया आठ पर आठ से गया सोला पर शोला आना चीह तुम देखो अगर मैंने को सेट करनी तो सपोस करो एन है मैंने कुछ इंपूट ले लिया अब मैंने बिट ले लिए जो मेरे को सेट करनी है अब पहले मैं करता हूं जो गैट करना पड़ेगा अब मैं करता हूं कि यह वाली बिट भई सेट है या नहीं है एस सेट मेरा वन होगा अगर मेरी बिट सेट है जीरो होगा अगर बिट सेट नहीं है तो बेसिकली क्या करूँगा मैं एनलिया कैसे बताया था यह वाला सेट का एनलिया एंड उप्रेशन पर्फॉर्म कर देंगे वन एलल बिट के साथ ठीक है अब इसकी वैल्यू वन हुई तो इसका मतलब बिट मेरी सेट नहीं है अब नंबर सब्सक्राइब नंबर यह पाठ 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 की रिप्रेशन कितनी होती है वन जीरो बन पोच्छ रहा हूं तो जीरो आएगा जीरो आ गिया ठीक है आ रहा है नहीं समझ बताब बेसिक सीज़ एक इस बार टो एए कंत्रोल सी कंट्रोल फी तो मुझारते हैं एक्स कि पने लें ओके अर्श एक बार लिए दिए रहे दोबार करने राइट्स मैंने वालिए ग्रेट्ज दैन्या थे इसकी गलती थी मतलब एक बार हमने लिया था तो यह नहीं है तो आप सब्सक्राइब करो 14 के लिए हम लोग कर रहा है अच्छा यह एंड ले लिया मैं अच्छा इन दोनों का एक से बढ़ा आ रहा है यानि कि यह वाली बिट मेरी सेट है ठीक है तुम ठीक है यह एट क्यों आया एट इसलिए आ रहा है जब इन दोनों का तुम एंड करोगे ना फोर्टीन और टू की पावर अच्छा इधर बढ़ाता हूं जिरो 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 अब इन दोनों का तुम एंड करोगे तो कितना एक आंसर तुम रहा आठ हाना चाहिए ना आंसर मतलब इदर वन वन है लेकि इस बिट की वैल्यू कितनी है आठ तो इसलिए आठ हारा इदर अगर तुम इदर यह लिख दोगे is set greater than zero यानि कि उन दोनों का end करके उठा घारा यानि कि व वाली विट Set है तो तुम लिख दोगे सट तुम दोगे हिंगे यह आएगा यह आगे न पूरा देखो यरी वाली बिट मेरे ती और यह आ गया थीग बता दो कि ए मगदा बेसिक लिए तो मैंने ये नंबर लिया अब यह वाली बिटो करनी है उप पहले मैंने क्या किया पहले मैंने वन की यह वाली बिटो के आंसर में मिल जाएगी तो मैं लिख दिया यह एक मेरे को सैट करने है अगर मेरी इसके अंदर दो केस बनेंगे अगर मेरी बिट सैट है अगर मेरी उड़्यों करने की जोर्थ नहीं है तो मैं क्या कर सकता हूं? ओल्डेडी सेट में प्रिंट करा दूगा ठीक है? और अगर जो मेरी बिट सेट नहीं है मेरे को सेट करनी है तो मैं क्या करूँगा? N is equal to क्या मैं उसका क्या करूँगा? और कर दूगा किसके साथ? बेसिकली या एक्स के साथ और कर दूगा और मैं अभी तुम्हारे को N प्रिंट करके दिखा दूगा तो फॉर्टीन का फॉर्टीन ही प्रिंट हो जाएगा अब फॉर्टीन के अदर कौन से बिट नहीं आती? इसके अंदर वन अपसेंट है वन तू की पावर जीरो अब देखो टू की पावर जीरो में इसके अंदर सेट कर रहा हूं अब देखो 15 प्रिंट होगा वो क्यो होगा बताता हूं एक सेगंट पहला देख लेती है अब क्यो हुआ फॉर्टीन के डिप्रेजेंटेशन यह थी मैं उसक नहीं रहा हूं तो यह वाली बिट है ने मेरी यह वाली यह वाली ठीक है आखर वाली इस वाले वण की अगर मैं बाइंडरी वैल्यों निकाल लूँ तो कितनी आएगी सारी बीट सेट है यानि की 15 ठीक यह वाला भी सबको समझ आ जाना चाहिए बड़ी बेसिक से चीज़ है अमने को क्या करना मैं क्लियर ओप्रेशन प्रफॉर्म कर रहा हूं कि अगर जो इस चैट ग्रेटर देन जीरो है तो यानिकी मेरे को है या मैं इधर ले जाता हूं कि अगर ये वाला मेरा ग्रेटर जने इसका मतलब ये वाली बीट सेट है और मेरे वाली वीट क्लियर करनी पड़ेगी वर्ना अगर मैं इस वाले रूप में आ रहा हूं इसका मतलब ऑल डैडी ऑन कलियर लिए देनके लिए को जोड़ती निये गडरने की देकन अगर ये इश यह वाली बिट में तो यानि कि मेरे को इस वाली बिट में कुछ काव करना पड़ेगा अब फोटेन की पावर जीरो अब देखो इसमें कुछ नहीं होगा कि लिए मैं इसके इंदर आ गया अब तू की पावर तू के लिए देखूं तू के लिए देखूंग तो तोू कितन été होता है चाला तो ने चार वाली एट्धा तो तो आठ अचा हो तो दस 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 इधर print हो गया ठीक है अब basically वह update वाला बटा simple सा है update वाला को बटा simple यह set or run and set लिए करना था चारो मैंने method तीनो method get set clear तुमारे साथ कर दिए discuss किसको doubt हो कोई भी method में तो बताओ या कोई भी example समझना आयो कि यह answer कैसे आया या तो तुक क्यों दिखाया तो बताओ मैं दोबारा उसे क्रिया में तो ट्राइक करतेगा कोशिश करना उसे समझानेगा जैट वाले का सबसे पहले वाले यह ठीक है अधिक लिया मैंने कुछ पी इन्पुट ले लिया ठीक है ठीक है अब मेरे को बिट है अब मेरे को यह वाली बिट निकाल नहीं है अब मेरा नंबर कुछ भी है ठीक है मैं आसी रिपेट रहा हूं एन है मेरा कितना एन कुछ उट ले एन ले तू नो ले अब नो की बाइनर रिप्रेजेंटेशन के होगी आठ होगी सैट और सैट नहीं होगी दो नहीं होगी एक सैट होगी ठीक है अब इसके अंदर बिट कौन कौन सी सैट है सैट बदा कौन कौन सी है इसके बाद मेरी चरी अब बिट कौन सी है अनसेट कौन सी है मेरी यह दौनो कौन सी वन और टू तो अब बेसिकली अगर इसका आंसर कितना आने चाहिए अगर मैं उन और टू को प्रिंट करना थो मेरा जसके यह वाली बिट जो मिर चेक करनी है है 0, 3, 1, 2, कोई भी बिट जो मिर चेक करनी है वह वाली बिट săट होगी वह वाली बिट skaट होगी अब वह वाली बिट कैसे सEIT होगी, मैंने उसे बताया था 1 ले लिया मैंने अब 1 को मैं उतनी दपर shift कर दूँगा left shift कर दूँगा ठीक है अब क्यासे कर रहा हूँ मेरा 1 है मेरे को मालने bit check करनी है second वाली जैसे इदर है इदर number change करनी हूँ 9 और 2 ठीक है मेरे को second bit check करनी है second bit second bit कौनजी है 0, 1 and 2 यह वाली अब यह वाली bit check करनी है तो इसकी जो bit value है वो set होनी चाहिए आप इसकी bit value कितनी होती है तेरी? आठ होती है, चार होती है तो मतलब basically मेरा यह वन है अब इस वाले वन को मेरे को यहां लेकर जाना है तो मैंने को कितनी बार shift operation perform करने पढ़ेगा? कितनी बार परफॉर्म करने पड़ेगा गर मेरी बिड्स परफॉर्म कर दूगा अब मैं चैक कर लूगा इस सैट उप मतलब इस set क्या set है मतलब नाम से clear हो रहा मैं चेक कैसे करूँ है मैंने बसाए था मेरी temp के अंदर ये वाली bit हमेशा set होगी तो मेरे को check करनी है set है या यानि है तो हम मेरा depend करेगा no के अंदर क्योंकि मेरी temp वाले में तो हमेशा मैंने set करगी अब अगर इन दोनों का add लेने के बाद मेरा one आ रहा है, यानि कि end and temp, ठीक है, add and temp, यानि कि इन दोनों का set करने के बाद मेरा one आ रहा है, one basically, इस का मतलब, one का मतलब यह नहीं हो, तो one आएगा, one का मतलब होता है, जो यह वाली bit है न, यह वाली bit है जो, इस bit की value कितनी है, 4, तो मेरा इन दोनों का add 4 आ जाएगा, कि ये दोनों bit set है, ठीक है, समझे ये वाली बात, समझे ये वाली बात, कभी तुम में तब ये समझे लो, कि अगर set है, तो 1 आएगा, 1 नहीं आएगा, जब ये वाली bit common होगी, तो answer आएगा 1, ये वाली bit common होगी, greater than 0 है, यानि कि मेरा कुछ ना कुछ end आ रहा है, तो मैं क्या print कर दूँआ, तो मैं print कर दूँआ, cout bit is set, else I can print, it is not set, ठीक है, अब return तो है न, return है इदर, तो मैंने ये देख लिया, अब मेरा no की power दो, मतलब no की second bit, ये set आनी चाहिए, unset आनी चाहिए, पहले तू बता, ते recording output क्या आना चाहिए, तो क्या लगता है, unset आईगी, unset आईगी, not set आना चाहिए, देख लेती है, अच्छा, एक operation लगा जाए, दो बार आता है, bit is not set, बिलकुल आ रहा है, अब मैं तीन के लिए चेक करो, तो तीन के लिए क्यानी चाहिए, set आनी चाहिए, तीन के लिए bit is set आगी, ठीक है, आगया समझ, ठीक है, और मतलब, और किसी को doubt हो भाई, और किसी method में तो बताओ, simple सी method है, कुछ मतलब ज़्यादा है नहीं बैसे, किलियर क्या कह रहा है तू, किलियर ले 10 और 1st bit के लिए अगर देखर देते हैं, कितना अंसर आना चाहिए, पहले अपने देख लेते हैं, तो आठ सेट है, हर नहीं है, 2 सेट है, एक नहीं है, और उसमें तो कह रहा है, पहली bit, यानि कि यह वाली bit, अगर जो ना अंसेट कर दो, यह वाली bit, अगर मैं 0 कर दो, तो आठ सेट हैगा, 8 आठ साथ हैगा, 8 आठ आना चाहिए, देख लेते हैं, बिट इस क्लियर, अच्छली जब जौर करेंगे, जौर करके जो टीवे 0 है, इसको रिफ्लेक्ट नहीं कर देगा, वो 0-0 करके उसको 1 नहीं कर देगा, पहली bit तो यह वाली bit तो सेट आई है, यह एक सेट लोगे जिखाल देता हूँ, जो कामकाली है, यह देखना, यह तेरी इसकी यह बता, इसकी जो 10 की binary representation है, वो 10-10 होती है, यह बत मानता है, तो अब इसमें तो यह वाली bit बोल रहे हैं, सेट करने के लिए, यह वाली, जिसमें मैंने जो मैंने मार्के, अब मैं इस पे जब 1 लेके और करूँगा, तो बाकी सारी, इस पे देख मैं एक number बना रहा हूँ, 0010, ठीक है, यह मैंने bit बना लिये अपनी, अब मैं इस दो लों का जब और करूँगा, ठीक ठीक करूँगा, तो वन और जिरो का जिरो पार जिरो का जिरो आगया, बनोला जिरो आगया, दोनों बिट सेट है, यह जिरो, तो जोर करेगा तो जीरो आएगा ना तो देख न खाली इस वाले पे मेरा वन क्यों आ रहा है इस वाले पर वन है तो जोर क्या जोर क्या अगर सेम बिट तो जीरो आता है लेकिन सेम जीरो आएगा ना जैसे जीरो जीरो आगया वन और वन जीरो आगया तो यहीत भूल प्रूल्ट भी डिखे अजय आगे और बुखना अब आगे तीग है आगे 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 है अगे अगे तक मैंने क्या बताया था अगर जो मेरे को अब यह बताया था अगर माल लो अगर जो मैंने बताया था वो यह बताया था जैसे कोई वेक नंबर गिवन है तुम्हें अब इसकी तुम्हें कोई इस बिट करनी है किलियर आगे पड़ा रहने तो इस्टाइटिक की आई विट जीरो करतो तो गताओ कैसे करो गए आई बिट जीरो करतो एक सेकंड तुम्हें से सोचो मैं एक सेकंड में आया मैं दवाई लेकर आया मैंको फ्यूर था सोड़ा एक सेकंड में आया झाल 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 कोई आइडिया है किसी के पास कि मतलब कैसे इसको करेंगे अगर आगरी की आइडिया बिट मैं बोल दूँ सेट करनी है तो ठीक है तो इससे पहले हम एक बेसिक सी चीज़ पढ़ते हैं यह कि पावर आइक क्या होगा मेरा आइड जितनी भी है सारी जीरो आब मरेको यह बताओ तू की पावर आइंगैं थे और सारी की सारी बिट मेरी सैट होगी यह बड़ी इंटेस्टिंड मुंतली है बाद इस से पहले जो इसकी वैल्ली की जैसे तुम और इट औरesyवन का 8 में वह घट कितना इक पावर 3 को इसंrites की तुकि पावर 3-1 तो मैं कराओ 8 में 3rd bit set होगी बाकी 2, 1, 0 unset होगी 7 में क्या होगा 3rd bit unset होगी बाकी सारी set होगी अब इसके answer निकालो 1, 2, 4, 3, 0, 8 वाली 1 वन आगया answer 2 की power 0, 1 2 की power 1, 2, 2 की power 2, 4 4, 5, 7, 7 किसी के लिए 16, 15 के लिए देख लो 2, 3, 2, 3, 1 के लिए देख लो किसी के लिए देख लो यह हमेशा यह जो मतलब condition है satisfy करेगी 2 की power i-1 की जब तुम बाई-1 की जब तुम बाई-1 की जब तुम बाई-1 तो इस bit से पहले जितनी भी bit होगी 0 to i-1 सब की सब set होगी मेरी सब की सब ठीक है और उसके बाद वाली सारी जीरो होगी ओवियस्टी बात है ठीक है तो अभी यही वाला फंड़ा अपन इसमें यूज़ करेंगे जब यह आखरी की आयद करेंगे करेंगे पहले answer से पहले इसका मतलब concept समझत तरीका समझतिय है सब्सक्राइब करो यह कुछ बिट दे दी और यह कुछ बिट दे दी है अमने को यहां से लेके यहां तक करना है यह कुछ आयद बिट है तो अगर तुम देखो, अगर मैं कोई ऐसा नंबर बना दू, जिसमें ये सारे बिट तो 0 है, और ये सारे बिट मेरी 1 है, तो जब इन दोनों का end लूँआ, तो ये सारे तो मेरे 0 के 0 आएंगे, तो तुम देखो, उपर वाल नंबर as it is print out हो जाएगा, तो अभी हमारा basically क्या है, एक ऐसा नंबर बनाओ, जिसमें आई, जो हमें bit set करनी है, उससे लेकर आखरी तक सब कुछ unset पढ़ाओ, यानिकि सब कुछ 0 पढ़ाओ, उससे पहरे सब 1 पढ़ाओ, इन दोनों का end कर बनाओंगा, इस नंबर को बनाने के लिए 2 step मेरे को perform करने पढ़ेंगे, अब वो step क्या है, पहले में एक नंबर बनाओंगा, suppose करो मेरी maximum bit है 30, ठीक है, मैंनली जो होता है, 31 bit होती है, 31, 32, जो इंट की range में आ जाती है, और नंबर of bit हमारे पास होती है, 63 तक, ठीक है, तो ल नंबर ले लेंगे, जिसके अंदर पहली 30 bit set होगी, यानि कि मतलब पहली 31, यानि कि 0 से लेके 30 तक, कितनी bit होगी, total 31 होगी, यानि कि 0 से लेके 30 तक, सारी की सारी bit set होगी, ठीक है, 31 bit होगी, total, तो अब ये नंबर मैं कैसे बनाओंगा, अभी बताया था, ये नंबर कैसे ब इसी नंबर सिंपल सी बात है वो वारा नंबर जिसकी इससे बड़ी विट यानि जिसकी 31 विट सैट हो उसमें से मैंस 1 कर दूँगा उसमें से बाइनस 1 कर दूँगा अब भी बताए कि टू की पावर i-1 2 की पावर i-1 एक नंबर होता है जिसमें 0 से लेके i-1 तक सारी बिट सेट होती है जैसे 7 लो 2 की पावर 3 2, 1, 0 0 से लेके i-1, 2 तक की सारी बिट सेट है सेम इदर करूँगा 2 की पावर 31-1 लेलूँगा ताकि 31-1 30 से लेके 0 तक सारी बिट सेट हो 30 से लेके 0 तक सारी बिट सेट हो तो हम मेरे पास एक नंबर आ गया एक नंबर आ गया टैम एक नंबर टैम मेरे पास आ गया जिसकी 30 से लेके 0 तक सारे के सारी बिट 1 है यह बात समझागी सब को इसके बाद एक और इस्ट्राप बचाएं खाली तो इस्ट्राप बेसिकली आवर सभी चलेगे क्या अब आखरी की सपोस्थ हरो मेरे को यह चार की बने है यानि कि आखरी की चार तीन दो एक जीरो यह वारी विट मेरे को अंसेट करनी है त्टीक है अब बेसिकली यह नंबर लो 30 के लिए हम छोटा नंबर लेता हूँ इसे मैं सपोस्थ करो 10 अब यह के लिए 10 ले रहा हूँ मैं बेसिकली बता हूँ 30 तक के लिए हम लेके चलते हैं क्योंकि नंबर बहुत बड़ा हो सकता है ठीक है एक दो तीन चार पाथ छह साथ आठ नो और एक 10 यह नंबर कैसे बनेगा टू की पावर 11 माइनस वन कर दूँगा तो यह नंबर मेरे पास बन जाएगा ठीक है और उन दोनों का जोर करतो यह सारी बिट जीरो होंगी जोर करूँगा यह सारी बिट ऐसे की ऐसे उतर गई यह सारी बिट मेरी जीरो की जीरो होगी ठीक है अब मेरे को क्या नंबर चीए था जो मेरे को नंबर चीए था वो नंबर मेरे को मिल किया मिल गया नंबर बताओ य की पावर 5-1 करूँगा तो 5-1 यानि की चार से लेके 0 तक की सारी विट सेट आईगी मेरे पास तो यह नंबर आ गया दोनों का एंड करूँगा तो एक नंबर मिलेगा जिसमें 2 की पावर 5 से 2 की पावर 10 तक 5 6 7 8 9 और एक 10 ठीक है एक बिट कम दे दस तक सारी की सारे विट सेट होगी एक नंबर यह नंबर मिला है जिसकी उन सब का end लूगा तो ऐसे कैसे आ जाएगा उपर वाले क्योंकि ये तो 1 है इसके कारण तो कभी 0 हो नहीं नहीं तो 1 and उपर 1 है तो 1 आ गया, उपर 0 है तो 1 and 0, 0 आ गया और इसके कारण उपर कुछ भी हो, 0 हो, 1 हो, ये 0 है तो 0 और 1 का end करूँगा तो 0, 0 और 0 का end करूँगा तो 0, तो देखरो एक नंबर बन गया जिसकी 5 से लेके 10 तक सारी बिट तो as it is होगी, जो मेरी उपर वाले नंबर में है, लेकिन इसके 4 से लेके 0 तक कि सारी बिट 0 होगी, अब बाताओ, समझा या, जानता हूँ थोड़ा कॉंप्लेक्स था है, लेकिन समझा या आना कुछ तो लिखोगा, या आया नहीं आया, मतला एक्स्प्लेइन वन समोर, ओके, और भी को लिख दो है, कन्फूस हो गया, मतलब मैं भी हो गया था, पहली बार जब सीखा था, क्योंकि तिंचर कंसर्फ एकठे लग रहे हैं, इसके अंदर, बेसिकली इसके अंदर, मतलब क्या बोलगा, इंपोर्टन मेथड क्या है, यह व तो की पावर आई मैं लिख रहा हूं, तो आई-त बिट सैट होगी, जैसे सपोर्स करो एक के लिए, टो की पावर एक के लिए, गहां बोलगा, यह कितना है, और बिट सीट है, और बिट है नि, तू की पावर वन के लिए, ठीक है, चारपाइख एक्जमबल लेगे देखते यह कितना है टू की पावर 1 टू की पावर 2 टू की पावर 3 टू की पावर 4 अब टू की इसकी बाएंदर रिप्रेजेंटेशन लिगूंगा तो यह होगी 1 बाकी सबकुछ 0 जितने भी बचे है अब 1-1 यानिकी 0 से लेके 0 तक सब 0 अब 4 के अंदर 2 की 2 तो होगी सेट अब 1-0 जितनी बची है दो बिट 0 आगी अब 8 के लिए तीसरे वाली सेट है बाकी 3 वाली सेट है दो 1-0 वाली अब 16 के लिए 2 की पावर 4 यानिकी 4th बिट सेट है 3-2-1-0 अब यह वाली बास समझागी ने वाल यह बताओ सब किसम यह बास ठीक है तो अब इसी का यह प्रोपोईटी है और यह प्रोपैटी बाद में एक और उसमें यूज होगी बड़ी जो oh one में तुम oh yes बाद मालें चलो एक और उसमें कुस्सरे में यूज होती है बड़ी मजेदार प्रोपैरेटी अगर यह समझागी तो तुम्हारे अब टू बिट होंगी टू की पावर आई माइनस वन में है आई माइनस वन से लेके जीरो तक सारी की सारी बिट सेट होंगी और आई से लेके आगे तक की सारी बिट मेरी जीरो होंगी ठीक है यह मतलब प्रैक्टिकली तुम कुछ भी नमबर लिखके देखलो तुम लिखके देखलो च साथ में कौन कौन सी सेट है दो की पावर जीरो दो की पावर एक दो की पावर दो चार पाच्चाह साथ एक दो तीन पंदरा में कौन कौन सी सेट है आठ चार दो 8, 4, 2, 1 ठीक है 2 की power 0, 2 की power 1 2 की power 2, 2 की power 3 तो देख रहे हो 3 में 0 1 set है 7 में 0 1, 2, 15 में 0 1, 2, 3 यह दीख रहा है तुमें कि 2 bit है 2 set 7 में 3 bit है 3 set और सारी 0 इसमें 4 bit है 4 set गोसे त्टम और सारी 0 अब तुम 16 की देख खोंगे 16 की में पहली 4 0 थी पहली 4 0 थी और बाद वाली 1 थी ठीक है इसमें उल्टो हो गया आठ की में देखो के पहली 3 0 थी फिर एक साथ की में देखो के पहली 3 एक है फिर सारी 0 चार की में देखो के 2 0 थी फिर एक तीन की में देखो के 2 1 है फिर 0 यह कितना है 2 की पावर 2-1 तुम्हें 18-8-4-16-4-4-0-1-0-0-1-0-0-1-0-2-0-2-0-0-1-0-0-1-0-1-0-1-0-1-0-0-1-0-0-1-0-0-1-0-0-1-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-0-2-0-1-0-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0-1-0- समझाई बस यह बात है जो है मतलब यह में जो है यह किसी भी नंबर के लिए बना के देख लो यह हमेज़ा मतलब true होगा यह वाली condition कभी भी तुम बना के देखोगे तो टीक है अब यह नंबर आ गया अब तुम जानते हो मैं तुमने कोई बिक नंबर बनाने को गोल दो आई एसा नंबर बनाओ जिसकी पहली आयएप बिट set हो, जिसकी पहली आइध bit set हो, तो तुम कैसे बनाओगे, कैसे बनाओगे, तुम जानते हो भई, पहली आइध bit set के लिए, मेरे को एक number लिना पड़ेगा, जो 2 की power i plus 1 minus 1 हो, यानि 2 की power i plus 1, then minus 1, ये मैं number ले लूँगा, तो मेरी पहली आइध bit set होगी, अब एकजम्पल के लिए देको i layer, i low, 3, यानि 3 का मतलब है, पहली 3 bit मेरे को set चाहिए, 0, 1, 2 मेरे को set चाहिए, तो 3 plus 1, 4, 2 की power, 4, sorry, sorry, 0 to 3, 0 to 3, 0 to 3, sorry, इसे तोना करो, 0 to 3, 2 की power कितना होता है, 16, minus 1 करो, 2 की power, i plus 1, minus 1, 15, 15 की minor representation कितनी होती है, 15 की, अभी अभी बताईए, 15 की, 4, 0, यानिके 0, 1, 2, 3, 0, मतलब ये 0 से लेके 3 तक कि 4 set है, i कितना है, i है 3, i है 3, तो 0 से लेके 3 तक की सारी की सारी set हो गई, अगर मैं 2 की power, i plus 1, minus 1, यानिके 2 की power 4, minus 1, 16 की minus 1, यानिके 15 की binary representation लिखूँगा, तो 0 से लेके 3 तक की सारी की सारी bit मेरी set होगा, आया ये समझ, किसी के लिए लिख दो, i is equal to 2 के लिए लिखो, 1, 2, मतलब कुछ भी लिखके देख लो, यह हमेसा मेरा true होगा, क्योंकि यही तो है बस, यह बस मैं ultra लिख रहा हूँगा, यह बस हम मैं ultra लिख रहा हूँ, यानिकि पहले मैं क्या लिख रहा था, 2 की power i minus 1 के लिखूँगा, तो यह होगा, मतलब ऐसे आएगा, 2 की power i minus 1 के लिखूँगा, तो कौन सी बीट मेरी set होगी, from i minus 1 to 0, अब मैं क्या कर रहा हूँ, कि मेरे को i से 0 तक की, सारी bit set चीए, तो मेरे को क्या लिख न पड़ेगा, यह i minus 1 था, तो यह i था, यह i है, तो यह i plus 1 होगा, बेसिकली अगर देखूँ तो i plus 1 हो जाएगा, क्योंकि यह आभी मैंने plus 1 कर दिया, यह i minus 1 था, ऐसे कैसे, ठीक है, यह है तो यह है, यह है तो यह है, ठीक है, उल्टा लिख दिया भैंज बस मैंने, बात वोई same है, आगे है यह समझ, सभी को, simple चीज है, मतलब यही एक थोड़ा चीज मानलो, जो hard से है, अगर यह आ गया, तो फिर उपर वाली चीज में किया, उपर वाली तो बड़ी simple है, अब मैं रोको एक ऐसा नमबर चाहिए, तो बारे एक्स में कर देता हूं, यह आगे ना मैं सबको, यह वाली बात, जो मैंने अभी बताई, यह वाली इंपोर्टेंट है बात, अब दो बंद लिकता वार, बंद दाकि पता चले, पता चले एक पोई आ रहा है, बाकी सारे वैठे हैं आँ से, यह वाली बात, यह इंपोर्टेंट है बाकी तो, बाकी सब तो मतलब बच्चों वाला केलना है, और इसका कोई मतलब वैसे निया का हुई तो mathematical प्रूफ करना चाहरे और mathematical भी प्रूफ है इसका अगर तुम्हारी समझ आए तो बताता हूं मैं अगर समझ आए तो ठीक है ना आए तो ना आए मतलब यह मेरी कुछ binary नंबर है अगर इसके अंदर मैं यह मेरा जीरो आ गया अब जैसे ही मैं एक आड कर रहा हूं तो मेरी टू की पावर आई प्लस वन सेट हो जा रही है और सारी की सारी जीरो हो जा रही है तो इसी कार रिवर्स करके यह उपर वाला फॉर्मूला बनाए कि इसके अंदर से माइनस वन करतूंगा तो मेरी चारो बिट सेट हो जाएगे क्योंकि माइनस वन करने का मतलब है कि आखरी बिट मैंने घटा दी तो इसी का उल्टा समझोगे तो उल्टा बड़ा कॉंप्रक्स लेकिन अगर ऐसे समझोगे तो ब है जिसकी कुछ भी यह रेंज है तो इसको मैं कैसे करूँगा अगर मैं कोई ऐसा नंबर बना लो जिसमें यहां से लेके यहां तक सब कुछ जीरो और इन दोनों का यहां पढकर सब ना जएगा जेयरो मैं की तुम देखो तो ओपर मेरा नंबर पढ़ेंगा न ौपर वाला वन हुआ जीरो जीरो मैं तो बस्ते yapti राद हं Really. सब कुछ न ben rozpढ़ा तो मैं देखो कि इन दोर नंबर का मैं एंड लेनूं तो मेरा जो नंबर आएगा ना वह फाइनल नंबर आ जाएगा जिसमें इस्टार्टिंग की यह लास्ट आई एध बिट अजट करती मैंने और इसे का ऐसी पड़ी है ठीक है आगया यह वास समझें यह नंबर के जिट कर और ऑब यह वाले नंबर कैसे प्रिलिंट होगा यह वाले नंबर बताया मैंने अब इसमें साध कर लो सारी मिट मैंने टू कीपावर थाईटेट की यह कि ठीक बिट सेट कर लो यानि कि तो अभी इसका मतलब क्यों होगा 31 से लेके 32-1 31 से लेकर जीरो तक सारे की सारी बिट मेंटी सेट होगी तो यह मतलब 31 काफी बड़ा अगजांपल हो जाएगा इसलिए मैंने एक छोड़ा नंबर लिया है तू के मतलब जिसमें स्टाइटिंग की जीरो से लेकर दस तक की सारी सेट है सोरी तू की बड़ 11-1 अब इसका मतलब क्या जीरो से लेकर दस तक की सारी सेट होगी 10 9, 8, 7, 7, 4, 3, 2, 1, 0 अब सब्सकरों 0 से लेके 0, 1, 2, 3, 4 तक की मेरे को सब कुछ 0 करनी है 0 से लेके 4 तक की तो मैं एक नंबर बनाओंगी जिसकी आकरी की ये सारी सैट होंगी ये नंबर कैसे बनाओं? 4 प्लस 1 5 माइनस 1 कर दूंगा 5 यह सारी क्या होंगी? यह सारी, 0, 0, 0 होंगी. यह मतलब यहां सब जीरो होगी? वह पक्षूजरद नहीं की 0 से लिए के 4 5 माइनस है यहानि की 4 तक की सारी सैट होगी मेरे पास. अब इन दोनों का अगर मैं जोर कर दू इन दोनों का जोर अगर मैं कर दू बोल फवाँ एक्षब बोलता हूं एक्षब होता है विसिकली पर उसे हो नहीं पर उसे जोड़ करूगा तो वन ओर वन जीरु आ गिया वन ओर वन जीरु तो स्ट्राइटिंग धी औरसे लेके जीरो तक सब कुछ 0 आ जाएगा क्योंकि यह भी सैट आ यह भी सैट А is पांच वी बिट से लेगे आगे थे जितनी बिट मेरी दस विट एग्जेस्ट करती है सब कुछ वन आगया तो यह जो नमबर की मैं बात कर रहा था यह नमबर मैंने बना लिया अब तो मेरे पास आज आजाएगा बताओ आगया समझ बैसिकली यह तीरी स्टैप करने यह नंबर बनाओ यह करने हैं बताओ आगया समझ अगर वह बिट वाले सेट आगे कैसे रेंज उफ बिट सैट हो यह तो बड़ा असाल सही है अब कि यह राइए इसके अलावा एक और अपने बास एक और इसके लावा उसके बाद फिर अपना क्योंस देखते हैं तो ती तो इसके अलावा दो मतलब एक बड़े हैक्स यह हैं इसकी है यूज हो जाएंगे कई जगें अब तुम्हें बता दू अभी तक तो मैं क्या कह रहा था यह नंबर कीवन है इसकी आएध विट कर दे आखरी की आई विट उटा और अज सेट कर दे यानिकि सबको जीरो करते हैं लेकिन सपोस करो अब मैं तुम्हें कह रहा हूं यह नंबर ले और में वा आकरी की आलगे अ यह नंबर एक से लेगे तीन तक यह वाली एंयरे यह वाले एक कैसी तो यह वाल रूप Πूर उपर वाल वाले बिट यानि कि जो मेरा पहरी नमबर पढ़ा है ऐसे कया सपढ़ा रहे जो मेरा या नमबर ढूतों ठीक यह आखरी की इतनी बित सरे करो तुम्हां करता बैसिक एक नमबर बना था जिसकी सारी बित सर आएंगे जो ऋपर पड़ाए और की सारी सथ होगी क्यों कि यह वाली बित सेट होगी है इसलिए मैंने और का बता है एक तो काफी सिंपल और अब्रवाला कर लिए कि लिए औ जिसकी आखरी की आई यह ते पिट सेटो और कर दो दोनों का बस सिंपल है एक स्टैप का क्योश्टन है और कर दोनों का है ना तो यह तो मेरी क्याल से तुम्हें भी अपने आप आई जाएगा ठीक है चलो अब यह वाला बताओ किसके बाद को यह प्रोच है मैं कर सकता है जैसे इसमें लुकर BAR करके नंबर बनातूए तो wzd के नंवर से अगल अंगऊंगा जिसकी सबकुछ होगा उगा इसका सब कुछ सेटों होगा दैन एक नंबर म मनाओंगा जिसकी जो ये चैने पड कि सबने होगा एक जीरो और 3 3 2 1 अब मैं इस नंबर को चेंज करूँगा एक ऐसे नंबर में जिसकी आखरी की जीरो हो गया अब तुम देखो यह वह जो नंबर है जो मैंने उपर बना रहा था कि स्टाइटिंग की जीरो बाद में कुछ नंबर जीरो तो यह नंबर तो तुम सबको बनाना आ गया होगा अब तक आई मेरे को क्या बना रहा है लेकिन अभी बाद में चाहिए चुब बाद में यानि कि यह दो नी इसे एक लेलो इसे दो सपोस्ट कर लो यानि की एक और जीरो ठीक है यह एक बिट सब्सक्राइब आ लिया अब यह वाली बिट में ऐसे कैसे आ जाए यानिकि यह ब नंबर बना हुआ जिसकी पीचे की जिसकी आगरी की जीरो से लेके एक तक की बिट सेट होगी और दोनों का और कर दूगा दोनों का और कर दूगा तो मेरे पास क्या नंबर बनेगा यह बिट मेरे बाद जीरो पागी सब कुछ या गया अब तुम देखो मैंने एक ऐसा number create कर लिया जिसकी ये वाली range तो है 0 बाकि पूरी की पूरी range 1 है जिसकी जो मैंने को range 0 करनी है वो 0 आगी बाकि पूरी की पूरी 1 है अगर मैं इस का औरिजिनल number के साथ औरिजिनल number के साथ एंड कर दूँगा एंड कर दूँगा तो ये वाली range एसेटी जाजाएगी ये वाली कुछ भी उपर पढ़ाओ 0 आजाएगा ठीक है आगया समझ अब ये क्यों आई ये तो 1 है उपर वाली मतलब ओरिजिनल number में 1 होगा तो 1 आजाएगा औरिजिनल नबर में 0 होगा तो 0 आजाएगा सेम है ये तो अवेसा वरी कॉंट्रिबूट कर रहा है देरा आएंड में कि समझाया कि सबको आ गया ना बड़ी अलक्स है सबको आ गया ना समझ यह वाला कंसेप्टर जो उपर वाला है मैंने खाली एक या दो बार ही किया है ऑक बस एक स्टैप और एड़ होगा हाँ हाँ बिलकूल बिलकूल बस यह वाले स्टैप होगा ना देखो यह नंबर तो हम बना ही रहे थे बस अगर आखरी की और सेट करनी है तो वन वन लेके यह वाली प्रोलम मैंने खाली एक या दो बार है करें को जीए कोई प्रोलम फिर भी बना मैंने सीगा था तो मैंने सुझा बता देता हूं वागि यूज मुज किया निए यूज बेसिकली जो उपर बताएदे ना गैट सैट अंसेट किलियर यह वाले उपरेशन यूज होते है वे तीन उपरेशन ही है उसे के उपर पूरी तुम बिट कर दो बस हाड होता जा बहले पहले से पताओ जिसने लिट कोड वगारा काफी की होगा उसे पता बिए अगर मैं तुम्हें कोई नंबर दूब दू और चैक करने को कहूं कि वैइं चैक करो इस इस नंबर पावर ऑफ टू क्या यह नंबर कोई टू की पावर है बदलब क्यों समया रही हैं दो है क क्या कोई प्रूफ है तेरे पास सब्सक्राइब करके बोल सकते ही मतलब यह जो आपरेशन होता है यह लास्ट सेट उसको अंसेट करता है तो तो का पावर में एक ही बिट सेट होता है तो हम उसको अंसेट कर देंगे तो हमको मालम चलिए उसका जो जीरो हो जाएगा तो मालम चलिए पंद्राइं विल्कुल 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 तूगी पावर भभी दूबर मतलब कर गए है तो इसा होगा विदो और फ्रण बाकि Score चे रोगा और अगर मैं इन दोनों का end लूँ तो ये सब 1, ये सब 0 जीरो आ गया, ये 0, ये 1, 0 आ गया तो अगर मेरा 2 की पावर आई यानि कि मेरा जो end गीवन है ये 2 की पावर आई है तो मेरा इसका और इसके n-1 का जोन हमेशा, sorry, end हमेशा 0 आना चाहिए ये जो मेरा 2 की पावर आई है ये जो गीवन नंबर है ये मेरा 2 की पावर आई है वर्ना नहीं है end, end, end-1 का जोन मेरा हमेशा 0 आना चाहिए ये basic सा फंड़ना होता है ठीक है? पहला है दूसरा देखो कई लोग क्या घरते हैं इसको यूज कर देते हैं कि end-1 होता होता होगा अगर उन्हें पता नहीं होता क्यों होता है ऐसा फोर्मूला याद कर ले दे इसलिए मैंने बताया अब दूसरा कोई भी number given है end, इसमें count करो set bit count कितनी है? जैसे count से मेरा मतलब है number given to you 11 binary representation 2 की पावर 3 set 4 नहीं है 2 है 1 है ठीक है यह number given है अब इस number में कितनी set bit है पहली दूसरी तीसरी set bit का मतलब bit की value 1 हो 3 कैसे count करोगे मतलब क्या approach लगाओगे built-in pop count n is equal to is equal to 1 अच्छाय तूब के हाँ बिलकुल ठीका वो भी कर सकते है अब यह वाला बताओ कैसे count करोगे count of set bit कैसे करोगे has anybody any approach है तो बताओ बिलकुल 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 यह करेंगे हम क्या करेंगे n-1 को repeat करते जाएंगे जब तक लिए हैं अब ऐसा क्यों करेंगे suppose हो एक number है मेरे पास बन जीरो बन अच्छा यही ले लेते हैं अब जब इस number को minus 1 करके लिखेंगे तो इसकी क्या होगी जो आगरी की set bit है उससे पहले का पूरा का पूरा नंबर ऐसे रिपीट हो जाएगा जब इसका minus 1 लिखेंगे यह n है यह n minus 1 लिखेंगे थोड़ा इसका minus 1 लिखेंगे तो यह वाला वन हो गया जीरो इससे पहले की जिदनी भी बीट है वह सब 1 हो जाएगी अगर अब हम इन दोनों का end करेंगे तो क्या होगा इससे पहले का आए वह ऐसे कैसे आ जाएगा 1, 0, 1, 1, 0, 0 और जो नो इसके बाद का है वह सब 0 हो जाएगा क्योंकि यह सारी बीट 0 है यह सारी बीट 1, यह 1 है यह 0, ठiक है क्योंकि मैं आखरी बिट की बात कर रहा हूं आखरी बिट है मतलब उसके बाद वाले सब जीरो है ठीक है यह बेसिकली आ गया मेरा नम्मा ठीक है और मेरी count of set कर दूँगा एंड करूँगा दोनोगा पहली तीन विट ऐसे की ऐसे और बाद वाली सब मेरी जीरो होगी अब यह मेरा एंड हो गया बाकि सब कुछ वन हो गया इंक्रीज होगी बाई वन तो यह दो से तीन हो गया दोनों का एंड करूँगा जीरो आ गया यह जीरो बाकि सब जीरो अब एंड मेरा जीरो आ गया तो यह नहीं कोई एक बीट हटाते जा रहे हूं एक बार क्या यह एक दूसरी बार यह एक तीसरी बार यह एक तक यह मैंने हटा दी थी ताक कि मैं लब एक उप्रेशन आने पटे ऐसी करोगे तो तुम खाली उतनी उप्रेशन प्रफूर्म करोगे जितनी नंबर ओफ सैट बिट आई है ठीक धुब था जिटाना पड़ रहा था, जिरो से थैटी बार डग अभी तुम कितनी बार चला रहो भालू तुम्हारे पास नंबर गिवन है उसकी थीस सब्सक्राइब करना पड़ेगा, थीस तक चेक करना पड़ेगा, वह सारी बीट चेक है फिर पिर जीरो नहीं प्र काफी सिंपल हो जाता है काम अपना ठीक है अब चले प्रोब्लम क्यों है तो यह है बिट के अंदर बिट के अंदर बिलकुल बिलकुल सबको आगे न समझिए अमनों को तो पहले से पता था इसका इंपलिमेंटेशन इस वाले का बता रहे हैं बता दें किसो गार ना है तो बता दो मतलब फाइदा निया अब तुम ऐसे बैठे भी और समझ नहीं आ रहा तो मतलब कहीं फाइदा है इस पूछी लो यह बता दो बिट जाद लाएंगी समझत आ जाएगा कम से कम यह वह चलो दो मिट बैठे तो आ गया कुछ ठीक है चलो ल लेलिया है कि अब एनके अंदर लेल काउंट लेलिया मैंने ठीक है अब वाइड एंड ग्रेटर देन जीरो जब तक मेरा एंड की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो यानि की अंदर कुछ ना कुछ बिट मेरी सेट है तो क्या करूँ है एंड इस एक्वल टू एंड कर दिया मैंने अब आधरी में इसी आउट करने अकाउंट को ठीक है अब चलोगे के अंदर ले लेते हैं इसे वाइल टी माइनस माइनस ले लेते हैं एलल टी लेते ताक यह टिक कापी ट्रेस्ट के लिए काम कर सकें टीक है मौलहाद चलोगे कर लेते हैं एक दो तीन चार पात चैसार आट नो ठीक है अभी कि अभी मैं इसे करूंगा तो कितना अंसर नहीं पना अंसर स्ही double 11 मैं तीन मैं चलो अनघ्र एक के अंदर कितनी होगी k tomagami 2 पलस Pardon किनी होगी और कितनी होगी बाट कितनी होगी ग्रेंदर कितनी कि रहें निर कितनी होगी चार पलस A दो 6 bit होगी 6 के ँंदर कितनी होगी 4 bolas 2 2007 की शाक के अंदर कितनी होगी 4 कितनी दो होगी तो मेरा इतना अंसर आना चीह यह यह प्धिकर मैं आग्या समझ आग्या समझ बेसिकली ऐसे करतेंगे कि जब तक हमारे न के अंदर नंबर ओफ बिट ए एंड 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 द माइनस वन काउंट इंग्रिस करते जाएंगे आखरी में काउंट करतें मतलब चोंट होगा वाइल लूक के बाद वो रिप्रेजेंट करेगा कि हमारी नंबर ओफ बिट्स कितनी से अटाउस के नहीं ठीक है तो चलो अब प्रोब्लम के और मुपोर बढ़ते हैं एक सेकंड एक सेकंड ना मैं लिंग खोल लेता हुँँँ करते हैं करूएंट अजैज वे खलाग मुड़ूएंग करे लगाएंगा। प्रोडम है उसका मतलब क्या हुआ एन नमबर है एन नमबर है जो मेरे एक्जेक्ट्री ट्वाइस अकर कर रहे है रहे हैं चैसे मानलों एक नमबर है जो मेरा अकेला आ रहा है तो कितना हुआ मतलब कितना साइज होगा तीन नमबर है तीन दूनी चैपलस एक साथ यानिकी वैल्यू इदर होगी तीन साथ तो हम मेरे को बताना है इस एरे के अंदर ऐसा है तो एक नमबर दो बार आ रहा है हुआ एक नमबर दो बार आ रहा है सिवाए एक नमबर गयातेव तो से क्या अप्रोच लगाओं यह बिलकुल सबसे असान ब्रोडम है कई भी जाओगे वाली पकाट इसक्स होगी ठीक है जोर ले लोगे सबको आगे नहीं वास समझ में जोर ले लेंगे सिंपल सा जोर क्यों लेंगे इदर दो जो है अब जो जो वाली बिट जो भी बिट में दो कें पाइनर पाइन रिपेरजन्टीशन लीन हो कुछ आई अब जब दो सेरव नंबर रो तो इह कितना आ जायेगा है इवलउ इधर जो बैट एक होगी इधर भी एक होगी जो जैना कि जब भी दो सेरव करेंगे जीरव आ गी अब मैं जानता हू तो सारे number से बगा सिवाए एक के तो ये एक number मीरा बचा और इसके अलावद सारे pairing में है तो सारे आपस में एक दूजर ता देगा बचेगा तो यह जो number x बचा यूनिक number ये मेरा यूजर आ जाएगा तो अमन्ष सब तो कट आगे ठीक है अब ही अगर मैं बोलूं कि एक एरे गिवन है जिसका साइज है टू एन प्लस टू के में भी ना देखियों कईयों ने देखी भी हो जिन्होंने ज्यादा गोटिंग की होगी ठीक है अब इसके अंदर एंड पेरस ओफ नंबर ऐसे हैं जो ट्वाइस तुम इसको find out करने कौन से नंबर है जो खली एक-एक बार आते है चार और पाथ भी अरश की नंबर सेंबर आ रहे हैं अब ये दो नमबर को फाइंड आउट करने हैं जो अलग-अलग नमबर कोन से हैं दो यूनिक नमबर जो खाली सिंगल टाइब एक्सिस्ट करते हैं चार और पाच कोन से नमबर है यह बताओ तेरे को करूं चलो एक मिनट देता हूं तो वह सोचो इस्वाले को सब्सक्राइब काफी तो यह वाली नियुक्त बढ़र सुच्च वाली प्रोब्लम झाल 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 हाँ वाई यह प्रोट मैं बनी मैं बताँ यह कुछ हैल का फुल का टूट गल्सल जो भी हो दिमाग में बोलना चाहते हो तो वह तो बेसिकली इसमें हम क्या करेंगे इसमें हम एक यह लेंगे अपना इसमें हम एक एरे लेंगे एक्स X में हम सब का जोर कर देंगे और जब हम बाद में जोर करेंगे जो ये NPR का जोर होगा इसके कारण 0 contribute होगा ये बात मानते हो जो मेरा ये N नमबर का जोर होगा इसके कारण 0 होगा तो basically जो मेरा X रिप्रेजेंट करेंगा न वो represent करेगा इन दो unique number का जोर तो मैं जानत हूं जो मेरा एक्स है ये मेरा दो unique number का एक्सोर represent कर रहा है और इस एक्सोर के इंदर कुछ बड़ी इंपोर्टेंट प्रोपरिटी होती है अगर इसके अंदर इसमें जोर एंड जोर माइनस वाला बड़ी अजीब सी चीज़ होती है यह ना मतलब पता नहीं को ना तो आझ से करताओ इसमें था यह से नहीं करता है अगर जोर की इसका मतलब इसका मतलब क्या है यह या तो जो मेरे दो यूनिक नंबर है तो दो यूनिक नंबर है मेरे A और B एक अंदर भी बिट जो सेट है दोनो जीरो है या एक अंदर दोनो सेट है ठीक है अगर मेरी जोर की आयत बिट जीरो है इसका क्या मतलब है जो मेरे दो यूनिक नंबर है उसमें दोनों में या तो वो bit 0 है या दोनों में वो bit set है ठीक है? अगर मेरी ये bit 1 है तो इसका मतलब क्या है आइदर वो bit मेरी A के अंदर 0 है B के अंदर set है या A के अंदर set है B के अंदर 0 है आई समझवे बात तो अभी तुम देखो मेरे को A और B में difference find घरना है लेकिन अगर मेरा जोर की आइद bit 0 है तो दोनों से मैं क्या difference मिला? नहीं दोनों से मैं difference मिला? नहीं अगर मेरी जोर की आइद bit 1 है दोनों की bit अलग-अलग है क्या difference मिला? बिलकुल मिला दोनों अलग है क्या difference मिला? बिलकुल मिला तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा, जो भी जो मेरा x आया है, उसकी आयत bit निकालूगा, मतलब उसकी bit निकालूगा, जो set होगी, ठीक है, मैं एक लूप चला दूगा, from 0 to 30, 0 to 30 क्यों, मतलब basically 2 की पावर 31 माइनस 1 तक है, तो मेरा नंबर की range की होगी, 2 की पावर 31 मा ठीक है, यानि कि मेरा maximum number ये हो सकता है, सारे bit set है, तो जो मेरी maximum bit होगी ना, मतलब कोई ना, कोई bit 0 से लेके 30 तक की set होगी, क्योंकि यही मेरी bit है, जो exist करती है, तो मैं एक loop चला दूगा, और वो find करूँगा, कि मेरी 0 भी exist करती है, 1 करती है, 2 करती है, तो जैसे ही मेरा बोल सकता हूँ, कि जो मेरी 5th bit है, यह 1 है, इसका मतलब है, आइदर, यह मेरे B के अंदर set है, A के अंदर unset है, और यह मेरे A के अंदर set है, B के अंदर unset है, यह वास समझाई, बताओ, यही इसका concept है, यही जो अभी मैं बताया तुमें, यही इसका basic concept है, कि मैं एक ऐसी bit न बिट आईधर मेरे A के अंदर अंसेट होगी या फिर एक अंदर अंसेट होंगी ठीक है ठीक है यह पात समझाई तो अब मैं क्या करूंगा अब मेरे पता है और जो मेरा डिफ्रेंसिेसिल करेंगी तो मैं दो नमबर ले एकस सोरी यूनिक वन टू बना लूगा एकस वाई कुछ भी बना लो तो आई मर जी है अब यूनिक वन में मैं दोबारा एरे पर लूप चलाओंगा फ्रोम जीरो टू एन-1 मतलब हरे करें के लिए और मैं चेक करूगा अगर मेरी यह फिफ्ट बिट फिफ्ट बिट सेट है तो मैं इसको इनिशनाइस कर दूँगा जीरो के साथ इसको इनिशनाइस कर दूँगा जीरो के साथ अगर यह बिट मेरी सेट है तो मैं उसका यूनिक वन के साथ जोर कर दूँगा अगर बिट अनसेट है तो मैं उसका यूनिक टू के साथ जोर कर दूँगा अब मैं ऐसा क लूपर न पहुं कि जो भी मेरे वन बिट सब्सक्राइब कि मैं जानता हूं एक ऐसा नंबर है कि क्योंकि जान था हूं दो ऐसे नंबर है जिसमें ये बिट सेट ये बिट अंकाल नहीं चलो एक्जामबल ये कि देखते है और क्लियर हो जाएगा यह वाले लें 1 1 2 2 4 5 ठीक है 1, 1, 2, 2, 4, 5 इसका 0 कितना आया एक्स बताओ 1, 1, 0, 2, 0, 4 and 5 बता है एक्साल, 4 के डिप्रेजर कितनी होती है 1, 0, 0, 100 इसके क seventeen होती है, 101 0, 0, 1, 0, 01, soloanne कितना आ गया, मेरा आ गया, 1 तो इसके अंदर x, 0, मेरा आ गया, 1 तो मेरी set bit कौन सी है, set bit कौन सी है, कोई सी भी set bit निकाल सकता हूं, मैं इसके अंदर एक ही है, एक तो पक्का होगी, कोई सी भी हो सकते है, मेरी set bit compulsory निकाल लिए है, तो की power 0, यानि की 0, यानि की 0 एक ऐसी bit है, जो मेरी set है, 0, तो मैं दो number ले लूँगा, unique 1 और unique 2, दोनों को 0 के साथ initialize कर दूँगा, अब जितने भी इस array के अंदर, इस array के अंदर मेरे number ना, जिनके अंदर ये वाली bit set है, जिनके अंदर ये वाली bit set है, उन सब का जोर मैं ए जितने भी number है, जितने ही मेरे array number है, जिन में ये वाली bit, 0th bit unset है, उनका मैं जोर कर दूँगा, यूटू के साथ, ठीक है, आई समझ, उनका मैं जोर कर दूँगा, यूटू के साथ, अब मैं ऐसा क्यों करूँगा, ताकि अब दो मेरे number होंगा, दो जो ये unique number है, इसमें मै तो ये दो unique number मैं ने कर लिए, अब जो बागी के जो ये number बचे है ना मेरे, let's suppose करो, इस वाले मेरे ये 0th bit set है, तो ये दोनों एक use में जाएंगे, एक number है N, वो twice exist करता है, उसके अंदर ieth bit, ये वाली set bit, या तो exist करेगी या नहीं करेगी, अगर exist करेगी, तो ये दोनों के जोर करूँगा, jyro हो जाएगा, तो प्रेको फरग ही नहीं पड़ेगा, अगर दोनों के अंदर ये bit exist नहीं करती, तो दोनों के दोनों यूटू में जाएंगे, ठीक है, और दोनों के दोनों convection में जाएंगे, jyro जाएगा, simple, तो जो मेरे equal number है, जो दो मेरे duplicate number है, इसके अंदर या तो bit set करेगी या नहीं करेगी अगर करेगी तो भी एक साथ जाएंगे u1 में अगर नहीं करेगी तो भी एक साथ जाएंगे u2 में और जब भी यह दोनों एक साथ जा रहे हैं तो दोनों को मैं जोर करूँगा क्योंकि यह दोनों equal है यह में को 0 दे देगी तो बाद में क्यूंकि मेरे 4 और 5 अलग अलग जंगा जा रहे है तो खाली U1 में 4 या 5 में से एक नंबर बचेगा, depending on कोन से के अंदर वो भीट सेट है, U2 के अंदर एक नंबर बचेगा, depending on कोन से के अंदर वो भीट सेट नहीं है, ठीक है? आई यह प्रोस समझ, बताओ, mostly किसी ने देखा ही नहीं थी वाली प्रोब्लम पहले, आई यह वाली समझ, I know हलकिसी कॉंप्लेक्स है, लेकिन बड़ी सिंपल से है, मतलब जस्त तुम्हें जोर समझ रहे हैं कि कैसे काम करता है, मेरा बाद में जोर आया, उसमें बिट सेट कहा है, रोल है इसका, आई समझ, वरना I can explain it again, अगर किसी को डाउट है तो, या कुछ और एक्जम्पल देखे को, कि यह वाले एक्जम्पल कर दो एक बार, एक और एक्जम्पल, ठीक है, चलो तुम्हीं बताओ, तुम्हीं बताओ, चलो, एक्जम्पल बोल दो, जो बताओ, तुम्हीं लगेगी, यह वाला तो हाट से एक्जम्पल है, यह वाले करके लेखते हैं, बट बटी सेट में बताना, चलो डुब्लिकेट वाल तुम्हीं लिखता हूँ इसने, चलो, यह वाला एक्जम्पल लूँ, या और किसी को भी कोई और नमबर आड़ करने में बता दो, मतलब एक्टा एक साथ कर देते हैं, पूरा बड़ा एक्जम्पल लेके, ठीक हो, यह वाले से अपना, जो है, ट्राय करने का सॉल करते हैं, जो मेरा एक्ज़ोर आएग, वो कितना आएगा, टू और टू का जिरो हो गया, चार और चार का जिरो हो गया, 7 और गेरा का कितना हुआ? 7 कैसे प्रजट करते हैं? 11 को कैसे आठ चार दो इन दोर्व का जोड़ करो कितना आया यह 0 होगा एक एक जीरो यह बढ़िया मिला है यह बेसिकी कितना है आठ ऑचार बारा यह मिला इसके अंदर बिट कोरब को सेट है टू और थ्री अब सपोस्थ करो मैंने टू उठाली यूजिए जीरो से लेकर थाइट पर तो second bit पहले आगे तो second bit set मिली की अब set bit मिली मेरको 2 ठीक है अब मैं दो रॉपर बनाऊँगा u1 is equal to 0 और u2 is equal to 0 ठीक है अब अगर ये वाली bit set है ये वाली bit 1 है यानि कि set है तो मेरे u1 के साथ जोर होगा और नहीं है तो u2 के साथ जोर होगा ठीक है अब basically इसका मतलब क्या है क्योंकि मैं जानता हूँ ये वाली bit जो मेरी x में आई है ये second bit आई है ये मेरा जो x है basically दो unique number का जोर है और ये वाली bit मेरी set है इसका मतलब है ये वाली bit एक में set है एक में नहीं है ये वाली bit A, A, B, B अब अगर B, B में वो bit exist करती है तो ये दोनों एक साथ जाएगे आइधर U1 में जाए या U2 में जाएगे तो ये जहां भी जाएगे B और B का जोर 0 करतेंगे तो उनको फरक नहीं पड़ेगा वो U1 में चले जाएगे जब इनका जोर 0 हो जा रहा है तो फरक क्या पड़ेगा सेम विद A और A या तो यहां जाएगे कट्थे हैं यहां जाएगे जहां भी जाएगे तो एक जगा जाएगे तो इसका जोर 0 हो जाएगा पेर में है A, 0, A, 0 B, 0, B, 0 ठीक है अब ऐसे ही और जो बाद ही में बचेगा U1 में में जानता हूँ एक तो यूनिक नमबर पक्काएगा उसके अलावा कुछ नमबर आएगे 2 इन्टु X 2 इन्टु P लेलो 2 इन्टु P एरवन यानि कुछ नमबर आएगे जिनका काउंट होगा 2 इन्टु P एरवन यानि P1 पेर है P1 ऐसे यूनिक नमबर है जिनके अदर वो बिट सेट है और हर एक नमबर दो बार एक्जिस्ट करता है तो 2 इन्टु P1 आगे अब इसके जाना तो एक यूनिक नमबर तो आए गई देखने इसे सेट यह चार जाया है विथ सेट आफ मिनदर तो ऑाफ भर इसके अदर जाए इसके नदर छिव्य डूनिर यह है यह जोर कितना आया चार जोर चार जोर साथ और चार जी रो गए देखो हए जाज डिल्या पेर basically टो जीट चीदो हणए करता है तो चार वाले यूवन में जाएंगे पाच वाले यूवन में जाएंगे क्योंकि पाच के अंदर भी फुजे यह सेट है ना इसकी बाइन प्रेजेंटेशन के होती है तो यह वीट तो सेट है तो पाच वाला प्रेज यूवन में गया चार वाला भी यूवन में गया साथ वाला भी गया तो पाच और पाच जीरो होगे चार और चार जीरो होगे बचा कितना साथ 11 वाले में खाली 11 यह यूनिक वाले में यूटू में खाली 11 गया और 11 ही बचा ठीक है अब इसका देखत नंबर दो जीरो जीरो एकज ओर 11 कितना वचा 11 तो यह मेरा यूरिक one representing करता है मेरा 7 यूरिक टूर रिप्रेज़न करता है मेरा 11 तो देखा तुम्हें दो यूरिक नंबर मिरको मिलके 7 ओर 11 वह यूरिक नंबर मेरे है साथ ओर 11 ठीक है आई होप समझ आ गया होगा समझ आ गया सभी को आ गया ना बस बस इसमें बेसिकली यही है कि बिट सेट है इसका मतलब है कि एक यूरिक नमबर में एक्जिस्ट करेंगी दूसरे में नहीं है अब जिरा अन्दर सेट विसारे पियर में जाएंगे जाए मैं जाये जो भी विट सेट भी तो वह उपना जीरो करते तो बस यह उपर वाले का यह ॉडिफाइड वर्जन है यह बढ़िए-बढ़िए-बढ़िया आप इसके और प्रोम है इससे असार है वह उन पॉड़िय अगर तुम सब बोले तो विवाली विकेंड ट्राइए अब एक प्रोडम और बची है मेरे पास जिसके स्टेट्मेंट नहीं विनी मेरे को मतलब दो और है उसके अलावा फिरूम करते हैं अपना बड़ी अपना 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 इसारी सारी प्रोडम तुम्हें हेल्प करेंग अब सब्सक्राइब एक एरे की वन है मेरे पास इस कितना है थ्री एन प्लस वर थ्री एन प्लस वर अब इस एरे में एंड नमबर ऐसे तो तीर बार एक्जिस्ट करते हैं सब्सक्राइब तो वन वन वर रॐ और एक नंबर है तो अकेला एक जिस्ट करता है लैक थ्री तो तुम्हें ये यूनिक नंबर निकाला बहीं यह तीन नंबर बताओ जो यह एंड नंबर है लहוסा नंबर न नंबर टुम्हें नंब तो बताई दूगा पहले दो मिट खुद खुद भी सोचों अगर जिसको हल्की फोटिन हैं फिफ्टी मतलब एक-दो मिट देता हूं अगर अप्रोच बने तो बताना जिसके अप्रोच बने बरना एक-दो मिट में स्टार्ट करूं गई लाओ बने मिट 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 खुद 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 दूण जो जो झालता हैं लोगने वाइबस तो मिट मिट जो बने खुद खुद गा कि अपरोच बनी याविर मैं करूँ डिस्टाइब कर दो पर देखानों करता हूं चल ओट तो इसे कि हरेक नंबर तीन बार एक बार प्रजय को अब नमबर को आगा को बैंदर्ली मिट्समें अगर रिप्रेजेंट कर दो नमबरों बैंदरी बीट्समें तो यह नंबर में तीन दफाए तो मैं जानता हूं सेम नंबर मेरा तीन बार आएगा तीक है अब मेरी काउंट ओफ बिट्स यानि की बिट्स के जो रेंज होगी वह कितनी होगी अब सपोस करो मैं एक व्यक्टर मना लूँ ओफ साइजटी वन और इसके अंदर मेरा जीरो इंडेक्स वन इंडेक्स अप्टू 30 इंडेक्स होंगे और इसका हर एक इंडेक्स रिप्रजेंट करेगा कि ये वाली मिट कितनी दफाग मेरे किसी नंबर में आ रही है जैसे सपोस करो यह वाला एक्जाम्पल लेता हूं इसके लिए दो जीरो वन तक कहीं बना लेता हूं एक सेकंड जीरो बन तक का नहीं थोड़ा बढ़ा लेते हैं इसको ले लेता हूं कुछ सबोस करो साथ ठीक है हीजों तो कितनी मेरी मैक्सिंट यहां मतलब आट तक कि लेरे टास है है brand फॐवर से Finnish को सबके सब्सक्राइब कर इसको है हर एक जीडो बार रही है अब मैं एरे को अपना करना स्टार्ट करूँगा सब्सक्राइब को इसमें कुछ बड़ा ले लेते हैं कुछ बड़े नमबर भी ले लेते हैं जैसे पाच पाच एड़ पाच तो इसका काउंट कितने हो गया इसका काउंट कितना हो गया वन यानगि जीरो भी एक बर आ चुकिया अब मैं आया यापर 5 के अंदर कौन वों यह मेरा चार गया ठीक है एक बार इसके लिए बढ़ी अब पाच भी मेरा तीन से बिलकुल बिलकुल पाच भी मेरा दो बार आ रहा है यानि कि इसकी यह मेरे दो पर बड़े इसका चाहिए दो बार बड़ा करा भी 3 आधि 6 साथ के इदर कों वोंसी सैट है चार द एक चाहर 2 बहीं कि यहाली waluk है तो मेरा अबना साथ चार चार जीनुक तो इसको का म करो इसको तुम 7 साथ निये इसको लो तुम 6 वा थे लो ँसे top तो यह जैनि कि पहले चैनल यह था न चैनल तो अब यह जब यह वाला जब यह वाला चैनल आया तो मैं तो इसका अ कौन कोई से बिट बेडिद कर लोगी है या राधि प्रिड़ ने minder highlight-shade यह झाल होगा जाच जी जीरो तो थीरो थीर бол थी है अब इसके ऑंदर यह extrus Otwell कर रहा है वाई अब मैं जानता हूँ हर एक बिट हर एक बिट मैंने कितनी टाइम आ सकती है जो 3N नंबर है अगर एक बिट इस N में आ रही है तो जो नंबर तीन बार रिपीट हो रहा है वो बिट तीन बार हो रहाएगी यानि कि एक आई एद विट अगर जो इस वाले डुब्लिकेट नंब में आ रही है और अगर मेरे count count यानि कि count I modulo 3 is equal to 1 है इसका मतलब क्या है ये bit कीरी भी तीन नंबर में आ रही हो इक ठी लेकिन एक इसमें डुब्लिकेट भी आ रही है एक डुब्लिकेट नंबर में भी ये वाले बिट आ रही है जब इसका modulo 1 है मोडुवल कम आएगा эта unity टो दुलिकेत नमबर में आ रिए और एक यूंएट स्थ 3 duplicate में आ रही है, 1 unique में आ रही है, अब 3 duplicate क्यों? 3 duplicate में आ रही है, एक duplicate में 3 में 3 बार आएगी, 3 x 3 9, 9 plus 1 10, 2 duplicate में आ रही है, एक duplicate में 3 दफाएगी, 2 x 3 6 plus 6 7, तो ऐसे ऐसे मेरी bit आ रही है, अब इसके अंदर मैं देखो, कोन कोशी bit है, जिसका modulo 3 is equal to 1 है, ये वाली, और ये तो मैं एक बात हो सकता हुँ है जी जी मिट का मोड्यों three vaalड है यॉवाली बिट मेरे य९ुदि के अंदर सै यूनिक नमबर के अंदर वह विट सैऽ 돼 cukile एक प्लस टू की पावर डो ये कितना हुआ दो प्लस चार ये कितना हुआ चैट मेरा युनिक नंबर चैटा बिल्कुल चैटा आया समझ मॉडूलों तीन तीन नंबर में भी आ रही है क्योंकि तीन से डिवाइड होने के बाद बना दिए अगर वह खाली तीन नंबर में आ रही हो ठीक है क्या सबको हो गया और को हो गया किस अमनों लक्स के अलावा किसो को पूछलो वर्णा फिर एक और इसके बाद प्रोब्लम उसके वाले दोर लीट कोट की देखते हैं चलो अभी एक और प्रोब्लम है यह मतलब कोई वैसे स्टेटमेंट नहीं है यह मैंने कल खुद यह प्रोब्लम बनाई थी कि अब बढ़ गया करो ठीक है अब वी चलो यह प्रोब्लम है यह मैंने खुद यह बनाई थी मतलब पता नहीं देखो एक एरे गीवन है मेरे पास एक एरे गीवन है ठीक है उस एरे में तुम्हें क्वेरिस गीवन है कुछ इसके एरे में टेंर फेंट उम्हें ऑक इन लाख स्मझे एक से लेके दो करो इस पूरे segment का end करो इस पूरे segment का end करो और जो भी जितने भी segment तुम्हें गिवन है उनका जो भी end आ रहा है उसकी multiply करके बताओ यानि कि x into y बताओ x into y बताओ खीक है? आई के question clear है? अगर clear नो तो दोबारा बताओ एक area तुम्हें गिवन है उसके बाद तुम्हें कुछ queries given है जिसमें पहला तुम्हारा number है NS यानि number of segment उसके बाद segment की range given है L to R उसके बाद तुम्हें क्या करना है? हर एक segment का end करना है इस segment का end किया, इसका किया जितने भी area given है, सबका end किया और उन segment की जो value आ रही है जो भी आ रही है उन सबका multiply आपस मुदर को बताओ उन सबका multiply तुम्हें बताना है क्या multiply मेरा आएगा ठीक है वो तुम्हें answer बताना है जैसे इधर दो segment है तो X into Y बताना है और number of segment जो तुम्हारे यह तुम्हारे 5 है यह दे दिन है यह नहीं ऐसे नहीं है पहली रेंज दूसरी रेंज तीसरी रेंज रेंज की तुम्हें फिकर करने की जोड़त नहीं है तो क्या प्रोलम क्लियर है तुम्हारी रेंज का add लो हर एक रेंज का end लेने के बाद उन सबका multiply करके जो answer आएगा वो बताओ ग्रोलम क्लियर है यह यह बताओ पहले अधिक है आयोग सबको क्लियर है तुफिर इस वाले को कैसे तुम लोग solve करोगे तो क्या प्रोच लगाओगे बताओ क्या प्रोच लगाओगे solve करने में तीने को में तीन तक का टाइम देता हूं तीन तक का टाइम देता हूं फिर में करता हूं डिसकस इधने सोचे तुम लोग झतangan बेला से का टाइम देता हूं तक का टाह्म में देता हूं ऑ sumत्तिक दिए झाल झाल तो अलिया प्रोच पनी किसी की यह मतलब जो अभी मैं अप्रोच बता रहा हूँ यह रेंज क्यारी मतलब जब भी तुम बिट की रेंज क्यारी करों कि काफी ज्यादा यूस्फूर अप्रोच है यह पहले यह वाली प्रोब्लम मतलब बाता रहा हूं जनरल एक एप्रोच बता रहा हूं जोर क्यों करेंगे मतलब मैं एंड की बात कर रहा हूं तो वाइड की बात कर रहे हो एंड की बात कर लेंगे कंप्यूट पहले जो मितने इतने लिख हो इतनल बताता हूं जो मैं बताना चाहर हूं यह आपछ यह जो सी कि जो सी इसल एक एक प्रोपारइटि है होगी और यह वाइड प्रूपैटी होगी न तुम्हेंक प्रोपरेटी होती है के जोड़ी के ऐसलऊ प्रोपाने होता है रग हां मेच किन automatि चॉकर होdar चीज हो क्या हो से कि ने टाइप लगते हैं और फिर या मतलब प्रोपाने साथि और यह ऊता है प्रपर चलाना पड़ेगा उसके अलावा एक पड़ी सिंपलसी और तुम देगो तो एट की प्रोपईटी क्यों होती है end में set bit 1 कब आएगी जब दोनो bit 1 होगी अगर मैं तुम्हें किरी 5 नमबर का add करना है तो ये वाली bit 1 कब होगी जब 5 के अंदर वो वाली bit set होगी अब ये वाली बात याद रखो कि end के लिए ये वाली bit 1 का मतलब है कि जितने नमबर का मैंने end कि आए ना सब के अंदर ये वाल यह मैंना array कंपूइट कर लिया prefix array मैं कंपूइट करूँगा फ्रॉम 0 वन तो ए यन माइनस वन ए सबहरें की ना सब्सक्राइग तो डिया इन सब्सक्राइब करत कर ओऊ-बैसिकलिए तू डियाए ओन ए इंटू थाइटीवण यानि हर एक बिट के लिए और müe डिया क्या करेगा कि यह मेरा रिप्रेजर्ट करेगा बेसिकली कि सब्सक्राइब और वियाई जे यह कुछ आई डी कुछ प्रकापिटल आइगा जीरो से लेके आई तक घुबेगा याई अगर मैं तुम्हें बोलू जीरो से लेके यह 5 तक यह 5 बिसीकली हर एक 59 इंडेक्स पर 31 यानि कि हर एक इंडेक्स पर कांट ओव बिट कांट ओव बिट मेरे कितनी ओख रिप्रMin तो जीरो से लेके 30 तक कि बिट मेरे को इड़ेगा अगर akरोब बता रहा हूं तो पांच पर अगर आगर में 6 जाकी वैली निकाल हुआ तो इसका मतलब है कि इंडेक्स नंबर 5 पे इंडेक्स नंबर 5 पे 6 bit यह चाहिक जाए कुछ चोटी कुछ भी bit ले लो bit number 6 bit number 2 ले लो इसे चलो चोटो एक सकेंड चोटी लेते हैं बड़ी में करने करो कई बार confusion हो जाती है बड़ी में न तो चोटी लेते हैं तो bit number 2 कितनी दफ़ा सेट होगी फ्रूम जिरो तो पाच ठीक है यह वो count इस्टोर करके रखेगा अब मैं इसके लिए जैसे क्या array दिया था मैंने array दिया था कुछ तो 2 की power 0, 1 और 2 यही 3 मैंने लिए वैसे 30 तक मैं compute करूँगा जब मैं अपना code में करूँगा तो तो पहले वाले पे यह index number 0 है, 0 पे कौन से bit में रिसेट है, सब 0 पड़ोगा मेरा initially सबको 0 पड़ा है, ठीक है सबको 0 है मेरा पूरा 0 से initialize करूँ मेरे को, 2 power 0 मेरा यह एक हो सबको 0 पड़ा है, तो 2 की यह वाली bit set होगी, अब यह वाली bit कितनी है, 1 प्लस 1, मैं starting से check करूँगा, क्या यह वाली bit, यह वाली bit, मेरे 2 के अंदर set है, नहीं है, तो यह वाली bit कितनी होगी मेरी, जो मेरी अब तक set हो चुकी है, नहीं कि 1, अभी देखते जाओ, अगर बाउंट इतन ही होगा, 1, अभी यह आ गया मेरा 1, अभी यह आ गया 1, कि 2 मेरी 2 की पावर 1 set है, विलकुल है, तो यह कितना आगया, मैरी 1, प्लस, जिदनी ही अब तक set हो चुकी है, 0 हुए है, तो 1 प्लस 0, 0 आ गया, मेरा, 1 प्लस 0, मेरा 1 आ गया, कि 2 में 2 की power 2 set है, नहीं है, तो 0 यहाँ पे यह 0 प्लस यह 0 आगया, 0 बचा, तो हम मैं देखू, यहाँ तक यहाँ तक यह मेरा represent करेगा, कि यह bit कितनी time आ चुकी है, पहले bit कितनी बार आ चुकी है, दूसरी bit कितनी बार आ चुकी है, एक बार इस इस में आई, यह आ गया, 2 मे प्लस एक बार पहले करती है, तो 1 प्लस 1 टू, तो 1 प्लस 1 टू, यानि कि मेरे इस वाले इंडेक्स तक पहली bit दो धवा एक्जिस्ट करती है, अब नरको यह नहीं बता किसमे करती है, किसमे नहीं करती है, दो बार एक्जिस्ट करती है, यहाँ तक पहली bit, यह 2 की पार 0 य जितना पहले करती है उत्य पमॲू कुप पूरा का पूरा तो इसके उन्दर करती है यह पूरा तो आएगा करती है अगर तो इससे काउंट एक बढ़ा दिया अब पेहले तो इधर ब्रूट करती है तो मैंने इसका काउंट बढ़ाए तीर करते हैं आपया कि आपके सब्सक्राइब करते हैं तो 312 312 मेरा यारी का यारी कि याने 2 तो देख रहे हैं अब तुम्हें किसी रेंज का एंड निगालोगे अब कुछ लग रही है हिंड जो मैंने यह बताया और तुम्हें यह बताई थी और जो तुम्हें यह बताई थी पाच्वट साट होनी चींड है कुछ लग निया मतलब काउंट ओंव भेट किसे तुम चेक करोगे है ठीक है माललो तुम्हें एल से आर थक तक तुम्हें एड निकान ना है एल से लेक। थो तुम क्या करो दूं हर एक बिट के लिया, from 0 to 30 चेक कर लोगे, अगर मेरी 0 का count L से R के बीच में नमबर कितने आएंगे L से R के बीच में, R minus L plus 1, इसके X सपोज कर लेते हैं अगर मेरी 0 का count between R to L, between R to L यानि कि X है, यानि कि इसका मतलब है जो मेरी 0th bit है न, यह हर एक नमबर में set है, अगर मेरी 1 का count X है, तो इसका मतलब मेरी पहली bit हर एक नमबर में set है, आप सपोज करो 3rd count X minus 1 है, यानि कि L से लेके R के विच में कोई एक नमबर ऐसा है, जिसके अंदर यह वाली bit set नहीं है, क्योंकि उसके अंदर भी होती तो यह वाली bit include होनी चाहिए थी, तो यह वाली bit will not include in my end, यह वाली bit I will include क्योंकि हर एक नमबर के अंदर है, 0th bit I will include क्योंकि हर एक नमबर के अंदर है, तो ऐसे बात में मैं निकाल दूँगा, 0 include है, तो 2 की पावर 0 मेरे end में होगा, प्लस, 1 include है, 2 की पावर 1 मेरे निकालने को दे दिया, तो just of 30 में, just of 30 में you can find out कि वही, कौन-कौन स्या, मतलब क्या end आएगा मेरा, कौन-कौन स्य बिट आएगी, वो निकाल लोगे, और कौन-कौन स्या end आएगा, वो निकाल लोगे, आगे आए, बड़ा सिंपनसी, अब तो, अब तो, अब तो, बचाई निस करना, ऐसे निकाल ले, तुमने एक range का end निकाल लोगे, और जो भी आए, उसे multiply करते जाओगे, तो यानि कि तुम्हारी complexity कितनी आई, एक range का end निकालने में तुम्हें 30 operation लग रहे है, ओफ 30 क्योंकि हर एक bit के लिए चेक कर रहे हो, number of segment, यानि कि हर एक segment के लिए तुम्हें निकालना पड़ेगा, number of segment कितनी हो सकते है, maximum 5, एक query के लिए query कितनी है, इंटो क्यों, तो तुम्हारी ये कर लोगे, कि मेरे कितनी end आएगी, ठीक है, समझ गई, और ऐसे ही, मतलब पूरा ऐसे multiply कर लोगे, अगर तुम्हें, मतलब, नोर्मली करते हैं तो तुम्हारी on square आते, क्योंकि हर एक, अगर तुम देती, उसने पूरे array कावल कर दिया, तो हर एक के लिए, तुम्हारा OV N आ रहा है, पूरे array तुम्हें के लिए करना पट रहा है, N इंटो Q, तुम्हारी complexity आ लिए, तो तुम्हारी queries में भली एक segment हो, भली पाच हो, भली हजार segment हो, तुम queries में कितनी हैं, तुम maximum 100, तुम maximum 1000 query iterate कर पाऊगे, lead code पे तो वो भी नी कर पाऊगे, lead code तो 1E8 देता ही निया तुम्हे, 1E7 plus पे lead code पे तो TLE आने के chance काफी जाद होती है, CF पे, मदब maximum देखने हो, तुम लोग iterate कर पाऊगे, और अगर तुम ये वाला करते हो, तो तुम कितनी, एक लाग query तुम लोग करते 1.5E7, okay, very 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 less than 1E8, मतलब, 6-7 time कम है, 1E8 से तो आप से तुम लोग ऐसे कर दो है, calculate, similarly तुम जोर कर सकते हो, similarly तुम एक जोर के लिए calculate कर सकते हो, तो बड़ी simple सी ये आ गया, ठीक है, आज सी class में कोई doubt, इसके अलाबा काफी problem है मेरे पास, एक second रोको, मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, कोई कोई सी problem मतलब मैंने काफी सोची थी, problem discuss कर लेंगे, लेकिन कर नहीं पाए, because of time, ये code staff की problem थी, काफी बड़ी आ problem है, ये range वाली मैंने करती है, तुमाएं साथ, discuss, एक ये जोर DP की problem थी, CF पे, लेकिन ये काफी ज़्यादा hard problem हो जाएगी, ठीक है, एक ये lead code medium थी, ये मेरे को मिली नहीं, एक ये वाली problem होती है, ये जो रोल segment, में भी तुमने कभी सुनी भी हो, मदाब एक पूरा तुम्हे array given होता है, जैसे अभी मैंने बताएं, एक एक query दे देते हैं, इस segment पर जाके एक जोर perform कर दो, और फिर तुम्हे सम बताना होता है, completely, एक ये होता है, एक ये problem है, square subset lead code की भी है, इस पे lead code पे भी आई थी है, एक दो contest पहले, अगर किसी ने दिया होगा तो, C problem या CID, C problem थी है, ये multiply वाला मैंने बता दिया तुम्हें, ये DP with, अच्छा, जो ये हम bits करते ये use का होती है bit, मतलब या तो bit की अपने कोई problem आईगी, या 90% of the times, ये DP with bit masking में use होती है, 90% of the time, और जो मैंने बताया देना, get set clear, उसी में ये bit use होती है, ये वाला, जो मैंने पूरा बताया देना, get करो, ये करो, वो करो, उसी में use होती है, DP with bit masking की, मैंने ये वाली problem सोची ये मतलब काफी hard सी problem है, तो मैंने ये वाली करतेंगे discuss, लेकिन अगर तुम्हें DP आता होगा, तो ये वाली होगी, क्योंकि बिट की काफी कम knowledge लगेगी, manager से idea देने के लिए, कि वाई, मतलब bit अगर आती है, तो कहां use होती है, ये DP at quarter contest था, उसकी ओ वाली problem है, ये, तो वो की कॉंट है, 333 ये प्रोबलम है, और ये चार प्रोबलम है, इस पे, ये में तो सेम है, ये चार प्रोबलम je då, मतलब ये सारी problem मैंने सोची थी, यह अगर कर लोगे, काफी मतलब तगड़े हो जाएगा, तुम्हारे bit के अगर अब ये प्रोबलम बताई है, यह भी काफी, तो आज की किलास कैसी लगी होई मतलब आज तो पहले तो वह बता दो अगर किसी को डाउट हो कुछ भी तो वी कन डिस्कॉस कहां चला गया हुए अब आज की किलास अभी के लिए था मतलब बिठके का अभी तो खाली प्रोडम बची है अभी तर प्रोडम अभी त्रीन गंटे लगबग हो चुके हैं तो इसलिए मैं करनी रहा है लास्ट वाले में थोड़ा कन्फ्यूस गूआ अच्छा यह एंड वाला अरे नीव बनाके यह वाली सब्सक्राइब लगा तो यह जादा हाइब तो यह बिल्कूल देखा और बढ़ी आप्रोच काफी बढ़िया वाली प्रोडम है सारी कि सारी ना मतलब तो तुम लोग इन्हें अपना ट्राइब कर सकते हो और मतलब और कोई तो डाउट नहीं है ना आखरी वाला है ट्राइब करना हो जाएगा कुछ ज्यादा मतलब ऐसा नहीं थे कि बहुत हार्डवर कंसेप्ट है सिंपल अपना प्रिफिक्स हम है कौन से उसमें मतलब अभी त तो में भी हार्ट लगाओ अगर तुम्हें एक्स्पिरेंस से पाथ साथ दो-चार महीनों का हो तो हार्ड लाइगा प्रिफिक्स हम तो मतला सिंपल सा टोपिक है तो ठीक है चलो फिर उसको प्रोडम बेशता हूं फिर अपने बाद अच्छा बढ़िया थैंक्यों पहली क्लास्टेवल की मैं तो काफी दरवस्ता था मंड़े को अगर्वाइग अ झाल झाल